हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बढ़िया, मैं भी यहां पर मजे में। हम लोग के पास चल रहा है one of the easiest paper strategic management 50 marks के लिए। हम लोगों ने लास्ट क्लास में क्या देखा था, हम लोग जब नेक्स्ट क्लास चालू किया करेंगे तो हमेशा पहले एक बार पुरानी क्लास का रिकॉल करेंगे, आ, फिर जैसे थर्ड क्लास होगी तो फर्स्ट और सेकंड का भी साथ के साथ रिवाइज करते चलेंगे, क्योंकि थ्योरी का पेपर का बड़ा सीधा सा कंसेप्ट है। आप जितनी बार रिवाइज करोगे वो आप उतने स्ट्रांग उसमें होते चले जाओगे। इसका मैं आपको अभी बताऊंगा अभी एक एग्जाम्पल कि थ्योरी ऐसे कैसे काम करती है। देखिएगा, हम लोगों ने देखा था कि STRATEGIC MANAGEMENT क्यों आया कि भाई सीए हर जगह पे इन्वॉल्व है, लेकिन बिजनेस का सेंस समझने में थोड़ा टाइम लगता है, तो वो समझ पहले से हो जाए तो हम अपर लेवल पे जा सकते हैं, यानी हम सीईओ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में बैठ सकते हैं। इसके बाद में जो हमने देखा था पांच चैप्टर चलेंगे, STRATEGIC MANAGEMENT का INTRODUCTION चल रहा है। उसके बाद में हम एनालिसिस करेंगे एनवायरनमेंट की कि भाई हमारे जो एक्सटर्नल और इंटरनल फैक्टर्स हैं वो हमें कैसे अफेक्ट कर सकते हैं। फिर हम चूज करेंगे कि कौन सी स्ट्रेटजी हमें अप्लाई करनी है और लास्ट में उसको इंप्लीमेंट करेंगे, उसे इवेल्युएट करते रहेंगे, उसे कंट्रोल करेंगे कि क्या जो स्ट्रेटजी बनाई थी वो प्रॉपर वे में चल रही है या नहीं चल रही। हमारे पास हमने देखा था एक है छोटू बिजनेस। छोटू बिजनेस के अंदर एक कंपनी है, उसका एक ही काम है, तो ये हमारे पास कवर नहीं है। इसके बाद medium size business, medium size business के अंदर बड़ा काम है, जैसे कपड़े बनाने हैं तो वुमेन के, मैन के और चाइल्ड के, तो तीन डिवीजन बांट दी। अब जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर लेवल पर लोग बैठे हुए हैं वो है कॉर्पोरेट लेवल, ये पूरी कंपनी की स्ट्रेटेजी बनाएंगे और मेजर स्ट्रेटेजी ये बनाया करेंगे। इसके बाद में बिजनेस लेवल मैनेजर्स का काम होगा अपने अपने डिवीजन को देखना और मार्केट में कॉम्पीट करना। जैसे मैन वाला डिवीजन है तो जो कंपटीशन हो रहा होगा मैन के कपड़ों से मार्केट में किसी कंपनी से, उसके साथ में इनको अपना कंपटीशन करना है और प्रॉफिटेबिलिटी ज्यादा से ज्यादा लेकर आनी है। इसके बाद में फंक्शनल लेवल मैनेजमेंट का रोल छोटा सा होता है, जैसे प्रोडक्शन का काम है, टाइम प्रोडक्शन जो हो रहा है वो टाइम पर हो रहा है नहीं, रिसर्च एंड डेवलपमेंट टाइम से चल रहा है नहीं, डिजाइनिंग डिपार्टमेंट अपने नए नए डिजाइन ट्रेंड के हिसाब से दे रहा है या नहीं, इनकी रेस्पॉन्सिबिलिटी इतनी है, लेकिन ये कस्टमर के सीधे टच में रहते हैं तो इनको सुनना जरूरी है। इनका मेन काम है ऊपर से जो भी कॉर्पोरेट लेवल और डिविजनल लेवल पर, बिजनेस लेवल पर हमारे पास स्ट्रेटजी आई है उनको प्रॉपर वे में इंप्लीमेंट करना, जो डायरेक्शन दिया गया है उस डायरेक्शन पे प्रॉपर वे में चलना। फिर हमारे पास आया था मोटो बिजनेस, जिसको हम कहते हैं कॉन्ग्लोमरेट बिजनेस। कॉन्ग्लोमरेट बिजनेस का मतलब है आप एक बड़े ग्रुप हो, मल्टीपल आपके पास कंपनियां हैं, हर कंपनी का अलग-अलग काम है। जैसे कि अगर टाटा की बात करें तो टीसीएस का IT related काम है, एयरलाइन वाला काम एयरलाइन वाला हो गया, एविएशन डिपार्टमेंट, एफएमसीजी खाने पीने की चीजें हो गई, मोटर्स के अंदर हम गाड़ियां ट्रक वगैरह बनाएंगे और स्टील के अंदर स्टील को देखेंगे। तो अलग-अलग कैटेगरी कर दी। इसके अलावा भी बहुत सारी कैटेगरी है इनकी, तनिष्क हो गया, ताज होटल्स हो गया, ऐसे बहुत सारे काम हैं। सबका एक एक एसबीयू बना दिया। एसबीयू का मतलब स्ट्रेटेजिक बिजनेस यूनिट। बेसिकली ये एक बड़े ग्रुप के अंदर एक कंपनी होती है, उसे हम स्ट्रेटेजिक बिजनेस यूनिट कहते हैं। कॉर्पोरेट लेवल रहेगा सबसे ऊपर, जो हमारे टाटा साहब बैठे हुए हैं। यहां पर मेन स्ट्रेटेजी बनेगी जो पूरी कंपनी के लिए कॉमन होंगी, कि जैसे हम प्रॉफिट कमाना चाहते हैं या हम बेस्ट प्रोडक्ट और सर्विसेज देना चाहते हैं, वो पूरी सारी जितनी भी नीचे की कंपनियां हैं एसबीयू है, वो सबके ऊपर अप्लाई होगी।
इसके बाद में बिजनेस लेवल मैनेजर आएंगे जो अपनी कंपनी पर फोकस करेंगे, अपनी एसबीयू पर फोकस करेंगे कि हम मार्केट में कैसे कॉम्पीट करें और प्रॉफिट कमाएं। और उसके बाद इनके नीचे फंक्शन लेवल जो इनकी बताई हुई स्ट्रेटजीज को फॉलो करेंगे, इंप्लीमेंट करेंगे। अगर हम जाते हैं तो हमने कल पॉइंट नंबर एट स्ट्रेटेजिक लेवल देखा था। अब जरा देखिए रिवीजन में कितना आसान आपके पास होने वाला है। सिर्फ जो ब्लू लाइंस हैं जो हाईलाइट की हैं उन्हें हम देखेंगे। तो जी सबसे पहले हमारे पास कितने लेवल्स हैं, कॉर्पोरेट, बिजनेस और फंक्शन लेवल। ठीक है, यहां पर इनके जो डायग्राम्स हैं वो इंपॉर्टेंट हैं। Head office, main level, corporate, उसके नीचे डिवीजन, बिजनेस लेवल और फिर फंक्शन आ जाएंगे, function level. SBU, if a company provide several और डिफरेंट काइंड ऑफ प्रोडक्ट और सर्विसेज, कॉन्ग्लोमरेट, ये सेल्फ कंटेंट डिवीजन होती हैं, ये रेस्पॉन्सिबल होती हैं अपनी स्पेसिफिक प्रोडक्ट लाइन के लिए, इनको एसबीयू बोलते हैं। कॉर्पोरेट लेवल मैनेजमेंट का काम, the corporate level of management to oversee the development of strategy for the whole organisation, पूरे ऑर्गेनाइजेशन की स्ट्रेटजी इनको देखनी होती है। शेयर होल्डर्स को कौन जवाब देगा? शेयर होल्डर को हमारे सीईओ कॉर्पोरेट लेवल जवाब देंगे, ये इनके गार्जियन हैं। एग्जाम्पल के लिए अडानी ग्रुप एक मल्टीनेशनल कॉन्ग्लोमरेट है। अडानी साहब का स्पेसिफिक रेस्पॉन्सिबिलिटी किसी इंडिविजुअल बिजनेस के लिए नहीं है, बल्कि ओवरऑल पूरे ऑर्गेनाइजेशन के लिए है। Corporate level managers provide organisation level view of strategy and what they want to achieve. जो कॉर्पोरेट लेवल है वो एक कॉमन स्ट्रेटजी बनाएगा ऑर्गेनाइजेशन लेवल पर, उसकी जिम्मेदारी यहां तक रहेगी। Business level strategic role of these manager is to translate the general statement. General statement यानी जो स्ट्रेटजी कॉर्पोरेट लेवल ने बनाई है, जनरल यानी जो सबके लिए कॉमन थी, तो उन्होंने पूरे ऑर्गेनाइजेशन के लिए बनाई थी, of direction and intent that come from corporate level into concrete strategy for individual business. अपने स्पेसिफिक बिजनेस के लिए बिजनेस लेवल वाले ऊपर वाली कॉमन स्ट्रेटजी से उठाएंगे, भाई कॉमन स्ट्रेटजी है, हमें प्रॉफिट मेकिंग करनी है या हाई क्वालिटी प्रोडक्ट देना है, फिर अपने बिजनेस के ऊपर उसे अप्लाई करेंगे। फंक्शन लेवल मैनेजर की रेस्पॉन्सिबिलिटी उनके स्पेसिफिक बिजनेस फंक्शन तक रहेगी। इनका कोई मेजर रोल नहीं है, लेकिन ये प्रोवाइड करते हैं most of the information. Function level manager themselves में जनरेट इंपॉर्टेंट आइडियाज, ये इंपॉर्टेंट आइडिया बताते हैं और वो मेजर आइडियाज बाद में पूरी कंपनी, पूरी ऑर्गेनाइजेशन के लिए एक स्ट्रेटेजी का काम कर सकता है, इसलिए इनको सुनना इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हमारे पास था कि भाई ऊपर हेडक्वार्टर है corporate level, S B U one two three और उनके नीचे फंक्शन लेवल। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आप पढ़कर आए होंगे और आपको बहुत ही आसान लगा होगा। जो भी चीज मैं यहाँ पर करवाऊंगा, मैं यहाँ पर मैंने आपको बोला है कि मैं साथ के साथ रीड भी करूंगा। जो रीड करना है ना वो थोड़ा सा बोरिंग होता है कि सर हमें कंसेप्ट बता दो और पढ़ तो हम लेंगे। नहीं, मैं यहाँ पर इसलिए पढ़ना जरूरी है कहीं आप कुछ गलत इंटरप्रिटेशन ना कर लें घर पर। दूसरी चीज, कई बार ऐसा होता है लाइन समझ में नहीं आती, लाइन इस तरह से लिखी होती है कि लाइन समझ में नहीं आती, और तो मैं यहां पर आपके साथ में पढ़ूंगा, लेकिन कंसेप्ट पहले पूरा ए टू जेड सब कुछ क्लियर होगा, एक एक बात बता दी जाएगी, उसके बाद में लास्ट में रीडिंग चलेगी, फिर घर पे जाके आपको रीडिंग करनी है और छुट्टियों में पेपर आपका याद हो जाएगा। मैंने आपको कहा था एक बात बताऊंगा आपको, थ्योरी के लिए। देखो, आप लोगों ने एक चीज फील की होगी, जैसे कोई एक पर्सन है, ठीक है, पर्सन का नाम है राम। राम राम आपके ही मोहल्ले में रहता है, लेकिन आपका राम से इंटरेक्शन नहीं हुआ, ठीक है, और आप राम से नहीं मिले ज्यादा, आपके ही मोहल्ले में आता जाता है और आप भी उसी मोहल्ले में रहते हैं। फिर एक दिन क्या होता है कि किसी काम से राम और आपकी बातचीत हो जाती है। अब राम से आपका इंटरेक्शन हो गया है, जैसे ही राम से आपका इंटरेक्शन हो गया, आपका दिमाग देखिए कैसे काम करता है। फिर आप देखना, आपको राम रोज मोहल्ले में दो बार आता जाता दिखेगा, जो पहले एक बार भी नहीं दिख रहा था। क्या राम मोहल्ले में आ जा नहीं रहा था या हमारा दिमाग उसको कैप्चर नहीं कर रहा था? आंसर is हमारा दिमाग कैप्चर नहीं करता, इररेलेवेंट है ना, दुनिया घूम रही है पूरी, हम क्यों उस पर ध्यान दें। तो राम अब आपको दिखने लग गया जब आपने उससे इंटरेक्शन कर लिया, तब वो आपको रोज दिखेगा, आता जाता दिखेगा, मिलेगा, हाय हेलो होगी। ऐसे ही कोई अंकल है आपके मोहल्ले में या आपके इलाके में, वो आपको किसी दुकान पे मिले, उनसे दो मिनट आपकी बातचीत हुई, अब वो अंकल आपको उस इलाके में दिखते रहेंगे, नमस्ते राम राम शुरू हो जाएगी। तो हमारा दिमाग क्या ऐसे काम करता है, हमारे दिमाग का बड़ा सीधा सा हिसाब है कि सुबह से शाम तक हमारे सामने बहुत सारी चीजें होती हैं। बारह पंद्रह घंटे हम घर में, ये, मतलब सोने खाने के अलावा बारह पंद्रह घंटे इंटरेक्शन में अगर रहते हैं किसी चीज के, तो हमारे दिमाग में पचास तरीके की चीजें सामने आ रही हैं और जा रही हैं। दिमाग ये कहता है कि जो इंपॉर्टेंट चीज है उसे स्टोर कर लो और जो इंपॉर्टेंट चीज नहीं है उसको छोड़ दो। तो हमारे दिमाग में सामने कोई चीज आई गई, आई गई, हमें कोई ध्यान नहीं रहेगा। लेकिन अगर आपने अपने दिमाग के अंदर उसको स्टोर करना है तो हमें उस पर कंसंट्रेशन करना पड़ेगा। कंसंट्रेशन कैसे होगा? जैसे आपने एक लाइन पढ़ी, भाई हमने एक लाइन पढ़ी भाई कि भाई function level manager provide most of the information, ठीक है जी, ये लाइन पढ़ी और हम आगे बढ़ गए। मैंने यहां पर पढ़ाया और आपने घर पे जाके नहीं पढ़ा, ठीक है जी, एक बार पढ़ा, ठीक है, फिर अगले दिन अगली क्लास में अगली चीजें चल रही हैं, फिर उससे अगली क्लास में अगली चीजें चल रही हैं, तो ये चीज आप भूल जाओगे। आप कोई भी सब्जेक्ट उठा के रिवाइज करना शुरू करना, आप देखोगे कि ऐसा लगता है कि राइटिंग तो हमारी है, सब कुछ हमारा है, पर यार ये पढ़ा कब था। लेकिन जब आप उस सब्जेक्ट को फिर दोबारा से पढ़ना चालू करते हो तो आपको चीजें रिकॉल होने लग जाती हैं। तो हमारे पास दिमाग इस तरीके से काम करता है मेनली थ्योरी के लिए कि आप जिस चीज को बार बार पढ़ते हो वो दिमाग में स्टोर हो जाती है, फिर वो लाइफ टाइम के लिए याद हो जाता है। आपने दो बार तीन बार इसे पढ़ लिया कि function level manager main information provide करते हैं, कस्टमर के साथ होते हैं, आप ये चीज फिर लाइफ टाइम नहीं भूलोगे। यानी कि हमारे पास अगर ध्यान नहीं दिया तो हम तीन चार दिन बाद ही भूल जाएंगे, लेकिन हमने दूसरी या तीसरी बार अगर रीड कर लिया तो वो लाइफ टाइम के लिए हमें याद हो जाएगी। तो थ्योरी का सीधा सा हिसाब है कि आपको इसे मैं जब क्लास में करवाऊंगा उसके बाद घर पे जाके जरूर पढ़ना है, और मैं गारंटी देता हूं फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट से ज्यादा आपको नहीं लगेंगे और आपको बिल्कुल दिमाग में सेट हो जाएगी। इवन आपको एक बात बताता हूं, कुछ बच्चों ने एक देखा चीज देखी होगी, कि हम बहुत अच्छे से अगर पढ़ाई करके जाते हैं तो एग्जाम में अगर हमारे सामने क्वेश्चन आता है ना, तो अगर हम उसको ध्यान से याद करें तो हमारे सामने ना पेज आ जाता है, जिस पेज पे हमने वो पढ़ा था वो पेज सामने आ जाता है कि उस पर क्या लिखा हुआ था, हम उसको विजुअलाइज कर सकते हैं। ऐसा I don't know सारे बच्चे कर पाते हैं नहीं, पर मोस्ट ऑफ द बच्चों के साथ ऐसा होता है कि बहुत अच्छे से अगर याद किया है तो वो पेज उनके सामने आ जाते हैं, तो हमारे दिमाग में क्या है वो चीज कैप्चर हो जाती है, फिर दिमाग उसे छोड़ता नहीं है, फिर उसे छोड़ने में सालों साल लगेंगे। तो आप लोगों को जो भी बताया गया है, जैसे मैं कहूं आप लोग सिर्फ एक काम करेंगे, मैं जैसे कहूं आप वैसे करते रहिएगा। यहां पर पढ़ने के बाद में घर पर आप लोग जरूर पढ़िएगा, हंड्रेड एंड वन परसेंट आपको बिल्कुल डिफरेंट रिजल्ट मिलेंगे। एसएम ऐसा पेपर है जिसमें पचास में पचास स्कोर किए जा सकते हैं। I am saying पचास में पचास, फिफ्टी में फिफ्टी। एफएम तो अपना हो ही गया बढ़िया, इसमें भी अगर नंबर आ गए, ये one of the most scoring paper बनने वाला है पूरे के पूरे सीए इंटरमीडिएट का, सबसे ज्यादा स्कोरिंग। एसएम भी स्कोरिंग है, एफएम भी स्कोरिंग है, और दोनों इंटरेस्टिंग और आसान है। सबसे आसान थ्योरी और सबसे आसान न्यूमेरिकल, सबसे आसान न्यूमेरिकल एफएम, सबसे इंटरेस्टिंग न्यूमेरिकल एफएम, सबसे आसान थ्योरी एसएम, सबसे इजी एसएम। तो ये सौ नंबर ऐसे हैं जिसमें से आप सत्तर अस्सी बड़े मजे में स्कोर कर सकते हो। ठीक है, अब आज हम लोग देखने वाले हैं कि प्रमोटर से शुरू करते हैं। देखिए एक प्रमोटर है, वो कंपनी के अंदर आता है प्रमोटर, और हम एक बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं। ठीक है जी, बिजनेस स्टार्ट कर रहा है, एक प्रमोटर आता है। तो जब प्रमोटर आता है, कोई बिजनेस स्टार्ट करता है, आप एक बात बताइए, आपने फंड्स रेज किए या अपने पास से फंड्स लेकर आए और कोई बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो, तो बिजनेस स्टार्ट करते पर आपकी एक थिंकिंग होगी कि आखिर आप करना क्या चाहते हो, आप किस तरीके का बिजनेस करना चाहते हो, किस प्रोडक्ट को बनाना चाहते हो, किस तरीके के कस्टमर को सर्व करना चाहते हो, किस मार्केट में सर्व करना चाहते हो और टेक्नोलॉजी क्या अडॉप्ट करना चाहते हो। तो जब प्रमोटर आता है तो इसके पास एक आइडिया होता है, उस आइडिया से मिलती जुलती एक सोच होती है, एक थॉट प्रोसेस है। तो जो आपकी थिंकिंग है, जो सोचकर आपने कंपनी चालू की है, जो भी आपका आइडिया है, आपकी थॉट है, that is called as vision. इस विजन के ऊपर ही फिर ये कंपनी पूरा काम करती है। तो हमें सबसे पहले क्या करना है, हम किस तरीके का बिजनेस करना चाहते हैं, बिजनेस स्टार्ट करने से पहले ये सोचना होगा। STRATEGIC MANAGEMENT बाद में शुरू होता है, सबसे पहले विजन आता है। आपको ये सोचना होगा कि आखिर आपको करना क्या है, ये विजन बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। यही आपके पूरे ऑर्गेनाइजेशन का डिजाइन सेट करवाएगा, ऊपर से लेकर मैनेजमेंट के नीचे से लेकर जितने भी मैनेजमेंट है, स्टाफ है, ये विजन उनके पास पहुंचेगा। उसी विजन को फॉलो करते हुए ये सारे लोग काम करेंगे। जो बिजनेस की एसेट्स खरीदी जाएंगी, जो रिसोर्सेज होंगे, वो सब इस विजन के ऊपर ही क्रिएट किए जाएंगे। तो जैसे हमारे पास हम लेते हैं कि एक कंपनी उठाते हैं, उसके विजन की बात करेंगे आराम से। जैसे कि एप्पल है, एप्पल का विजन था कि हमें हाई क्वालिटी प्रोडक्ट्स देने हैं, टेक्नोलॉजिकली हाई क्वालिटी होने चाहिए, ठीक है जी। इसके बाद में हमारे टेस्ला साहब आ गए। मैं टेस्ला कार वाली कंपनी की बात कर रहा हूं। टेस्ला ने क्या सोचा कि हम हाई क्वालिटी कार बनाएंगे जो ईवी की होगी, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल होगा, ठीक है। तो ये विजन लेकर चल रहे हैं कि हम लोगों को भाई आ, हमें गाड़ियां बनानी है, और इन्होंने विजन लिया कि हमें हाई क्वालिटी प्रोडक्ट बनाने हैं जो IT related हो, जिसमें हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर हो। तो इनका जो एप्पल का विजन था वो था कि हम हाई क्वालिटी प्रोडक्ट बनाएं, ठीक है जी, हाई क्वालिटी प्रोडक्ट, ओके, जिसमें हम हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, टेक्नोलॉजी इन सब का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है जी। इसके बाद में हमारे पास में टेस्ला साहब ने सीधा सोचा कि भाई मैं तो कार बनाऊंगा, ओके, ये कार कैसी होगी, ये ईवी होगी, कैसे क्लाइंटेज को हम लेके चलेंगे, हाई क्लाइंट को हम लेके चलेंगे, प्रीमियम क्लाइंट को हम लेके चलेंगे, मार्केट क्या रहेगी, हम पूरी दुनिया में इस गाड़ी को बनाकर बेचेंगे। इसके बाद में बात करते हैं एलआईसी। एलआईसी ने कहा कि हम एक फाइनेंशियल कॉन्ग्लोमरेट बनाएंगे, यानी कि हम फाइनेंस से रिलेटेड अलग अलग जितने भी बिजनेस हैं वो सारे के सारे करेंगे। फिर पूछा गया एचडीएफसी बैंक से कि भाई तुम क्या करोगे। एचडीएफसी बैंक ने कहा कि हम high class, top class Indian bank बनाएंगे, ठीक है जी। इस तरीके का कोई सोच लेकर आइए, ये एक सिर्फ थॉट होगी। तो जो प्रमोटर होता है ना, उसके दिमाग में सिर्फ एक थॉट आती है कि आपको आखिर जाना किस लाइन में है, फिर उसके बाद वो कंसाइज होता है, फिर उसके बाद मिशन चालू होगा, फिर उसके बाद में गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स आएंगे। ये सीक्वेंस में भी एक एक चीजें चलेंगी। तो सबसे पहले जब प्रमोटर आएगा उसके दिमाग में एक थॉट होगा कि आखिर मेरे को अपनी कंपनी किस चीज के लिए बनानी है, मैं क्या करना चाहता हूं, क्या बनाना चाहता हूं, ठीक है। कई बार ऐसा होता है कि वो चीज हमें बिल्कुल क्लियर होती है कि मैं तो कार ही बनाऊंगा, तो टेस्ला साहब ने तो पहले ही कह दिया था मैं कार ही बनाऊंगा, मैं ईवी ही बनाऊंगा, तो इनका विजन बहुत ज्यादा क्लियर है। अगर मैं बात करूं फोर्ड की, फोर्ड का विजन था कार इन एवरी गैरेज और हाउस, कि हर घर में कार होनी चाहिए। तो इनका फोर्ड का क्लियर था कि मैं कार बनाऊंगा, हर घर में कार जाएगी, लेकिन ईवी कार बनाऊंगा ये क्लियर नहीं था। तो विजन क्या होता है, एक थॉट होती है। कई थॉट बहुत प्रिसाइज होती हैं, बहुत क्लियर होती हैं, वो प्रोडक्ट को भी क्लियर कर देती हैं। कई थॉट एक मोटा मोटा आइडिया देती हैं, पर कंपनी चलती उसी के पीछे है, उसी को अचीव करने के लिए हमारी कंपनी चलती है। अब एलआईसी ने क्या सोचा, फाइनेंशियल कॉन्ग्लोमरेट बनाएंगे, यानी फाइनेंस से रिलेटेड जो भी काम होंगे वो हम सब कुछ करेंगे। एचडीएफसी ने कहा हम तो भाई एक top class high class Indian bank बनेंगे। फोर्ड ने कहा हम हर घर में गाड़ी खड़ी करना चाहते हैं, ये हमारा विजन है। एप्पल ने कहा कि मैं हाई क्वालिटी प्रोडक्ट बनाऊंगा, वो प्रोडक्ट हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर रिलेटेड होंगे, लेकिन हार्डवेयर सॉफ्टवेयर रिलेटेड सिर्फ आपका जो मैकबुक हो गया मतलब लैपटॉप, या टैबलेट हो गया, या फिर आपका कहना चाहिए फोन हो गया, सिर्फ यही है या एरिया अभी और बाकी है? एरिया बाकी है। विजन कैसा होता है? ये शॉर्ट टर्म होता है, लॉन्ग टर्म होता है, ये लॉन्ग लास्टिंग होता है। कंपनी शुरू से लेकर आखिरी तक उसी विजन के ऊपर चलती है कि भाई हमारा ये विजन है, पूरी जिंदगी वो उस विजन के ऊपर ही काम करती है। ये लॉन्ग टर्म होता है, कंपनी उसी के ऊपर चलती रहेगी। तो हमारे पास जो विजन है वो एक थॉट है, जो हमारी कंपनी में हम क्या बिजनेस करना चाहते हैं, हम कहां पहुंचना चाहते हैं, हमारा फ्यूचर क्या होगा, इस बिजनेस को स्टार्ट करके हम कस्टमर्स को क्या देना चाहते हैं, हम प्रॉफिट कमाना चाहते हैं किस प्रोडक्ट को बनाकर, किस मार्केट में जाकर, और टेक्नोलॉजी को क्या लेंगे। तो इसमें कहा गया कि जो विजन होता है, विजन का ओरिएंटेशन रहेगा product, customer, market and technology. ये चार चीजें आप विजन के अंदर कवर करते हैं तो आपका विजन एकदम परफेक्ट हो गया। प्रोडक्ट यानी क्या प्रोडक्ट बनाओगे, ठीक है। कस्टमर यानी किस कस्टमर को आप टारगेट करोगे, मार्केट यानी किस मार्केट में, यानी आप सिर्फ इंडिया में बनाना चाहते हैं, यूएसए में बनाना चाहते हैं, पूरी दुनिया को मार्केट लेके चलते हैं, और टेक्नोलॉजी आप कौन सी टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल इसमें करने वाले हैं। तो टेक्नोलॉजी के आगे अब जैसे हम बात करते हैं कारों की, तो विजन प्रोडक्ट क्या बनाओगे जी, कार बनाएंगे, ठीक है। कस्टमर क्या होगा, प्रीमियम कस्टमर होगा, हम मीडियम सेगमेंट के लिए नहीं है, ओके। अगर एप्पल से पूछा जाए तो उन्होंने फोन बनाए, उन्होंने लैपटॉप बनाए, ओके, और आईपॉड, ये वो पचास सही चीजें, आई वॉच, ठीक है। कस्टमर प्रीमियम टारगेट किया, ठीक है। एलआईसी की बात करें तो इन्होंने क्या करा, इन्होंने इंश्योरेंस दिया, इन्होंने हाउसिंग लोन्स दिए, और इन्होंने मेन इनकी एलआईसी का काम चलता है, इंश्योरेंस से सबको सिक्योर्ड किया, ठीक है। इन्होंने कस्टमर कौन सा लिया, इन्होंने प्रीमियम कस्टमर नहीं लिया, इन्होंने प्रीमियम, मीडियम, स्मॉल यानी हर तरीके के कस्टमर को टारगेट किया। छोटे से छोटे आदमी को कहा जाता है कि भाई छोटी सी पांच सौ रुपए सालाना का प्रीमियम जाएगा, एलआईसी करवा लो, सेफ हो जाओगे, सिक्योरिटी रहेगी। और एलआईसी ऐसी पॉलिसी देता है जिस पर आपको रिटर्न भी मिलती है, यानी कि जिंदगी के साथ ही और जिंदगी के बाद भी इनका नारा है, सुनने में तो बड़ा अजीब लगता है पर मार्केटिंग देखिए, जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी। अरे जब हम नहीं रहेंगे तो फिर इंश्योरेंस किस बात का करवाना, हम पूरी जिंदगी इस बात का पैसा देंगे, जब हम नहीं रहेंगे तब पैसा मिलेगा। बिल्कुल, इंसान सिर्फ रेस्पॉन्सिबिलिटीज में जीता है। आप आज की डेट में जो पढ़ाई भी कर रहे हो ना, वो कहीं ना कहीं आपके ऊपर मल्टीपल रेस्पॉन्सिबिलिटीज माइंड के अंदर हैं जो आपने खुद सेट की हुई हैं। हो सकता है कि आपके पेरेंट्स ने आपसे कभी ना कहा हो कि तुम कमाने जाओ, तुम कुछ करो, लेकिन आपके मन में होगा कि मुझको अच्छा करना है, मुझको अच्छे से पढ़ाई करनी है, अच्छी जॉब पर जाना है। और हर बच्चे का सीए की कॉन्वोकेशन होती है, आप कॉन्वोकेशन की मोस्ट ऑफ the photo देख लेना, बच्चे अपने पेरेंट्स के साथ डिग्री लेने आते हैं। आप इमोशन देखिए, आप इस देश की जो संस्कृति है उसे देखिए, उसके रिचुअल्स को देखिए, सोच को देखिए कि बच्चे अपने पेरेंट्स के साथ डिग्री लेने आते हैं, यानी कि वो उनको प्राउड फील कर, उनको लगता है कि हाँ उन्होंने अचीव किया, और माँ बाप को भी लगता है कि बस यही तो चाहिए था। ये थॉट, इस थॉट को कनेक्ट करना ये बहुत बड़ी बात है। उसके अलावा आप ये देखिए, पहली सैलरी किसी बच्चे की आती है, मैंने मोस्ट ऑफ द टाइम देखा है, पहली सैलरी जब भी आती है अपने पेरेंट्स के लिए कुछ ना कुछ लेके जाते हैं। जैसे कि आ, मेरी मम्मी को बनारसी साड़ी का क्रेज था, तो जब मेरे पास पहले पैसे आए थे, मैंने तो शुरू से कोचिंग में लग गया था, आर्टिकलशिप बहुत बढ़िया थी, उसके बाद सीधे उसमें चला गया था। आर्टिकलशिप में मेरे को स्टाइपेंड मिलता था उस टाइम पे साढ़े सात सौ रुपये महीना, तब बहुत कम था। तो साढ़े सात सौ रुपये महीना में क्या होता था, उसमें कुछ बचता ही नहीं था, तो उसमें तो मैं कुछ लेके नहीं जा पाया कि क्या आएगा उसके अंदर, लेकिन वो पैसे ले जाके मैंने मम्मी को दे दिए, देखिए मेरे भाई पहले पैसे हैं। पर उस टाइम मेरा इतना दिमाग नहीं था कि इनके लिए कुछ लेके जाऊँ, इतना इंटेलिजेंट नहीं था मैं। मेरे को ये था कि भाई पहले पैसे हैं ये मम्मी तुम रख लो, मम्मी ने वो मंदिर में चढ़ा दिए कि लो जी हो गया काम। और मेरे को आइडिया नहीं था कि इनके लिए कुछ ले चलूँ, इतना इंटेलिजेंट नहीं था मैं, ठीक है, तो कोई बात नहीं। उसके बाद जब मेरी पहली सैलरी आई, मम्मी को बनारसी साड़ी का क्रेज था और मैं स्पेशली बढ़िया एक बनारसी साड़ी उनके लिए मैंने मंगवाई। पापा के लिए मैंने एक सूट पूरा का पूरा ब्लू कलर का सूट था, ब्लू कलर का एक सूट, शर्ट पैंट, शर्ट उसमें वाइट कलर की थी और पैंट और सूट वो था, वो मैंने उनको गिफ्ट किया कि भाई ये मेरी पहली सैलरी से। तो आप इमोशन देखिए, इस देश का क्या इमोशन है। इस देश का इमोशन है कि बच्चे माँ बाप के लिए कुछ करना चाहते हैं और बच्चे सक्सेसफुल हो जाएं, माँ बाप को इससे ऊपर खुशी किसी बात में है ही नहीं, उनकी खुशी के लिए वो कुछ भी करने को तैयार है। तो ये इमोशन है। तो एलआईसी ने क्या किया, जिंदगी के बाद भी, जिंदगी के बाद, जिंदगी के साथ भी, जिंदगी के बाद भी, यानी कि आप जब रहेंगे तब तो आपको रिटर्न मिलेगी। अगर आपको कुछ नहीं हुआ, कोई मिसहैपनिंग हुई, तो एलआईसी जितना भी आपने प्रीमियम दिया है उस पर ब्याज जोड़कर एक टाइम के बाद आपको रिटर्न कर देता है पूरा पैसा, तो इस पे अच्छी रिटर्न मिलती है। और अगर कोई मिसहैपनिंग हो गई तो एक लमसम अमाउंट आपकी फैमिली को मिल जाती है। आपने जब एलआईसी करवा ली, आप एक तरीके से सेफ हुए कि मेरे जाने के बाद जो मेरी रेस्पॉन्सिबिलिटी है, मेरी जो फैमिली है, उसके खर्चे पानी निकलते रहेंगे, उनकी लाइफ में फाइनेंशियल डिस्ट्रेस नहीं आएगा, वो फाइनेंशियली सिक्योर्ड कर दिया आपने उनको। तो आप ये सोचिए ऐसा आदमी क्यों कर रहा है, वो प्रीमियम दे रहा है जिससे उसकी फैमिली सिक्योर्ड हो जाए, क्योंकि ये देश ऐसा ही है, यहाँ की सोच ऐसी ही है। क्या एलआईसी की सोच बाहर के कंट्री में भी एज इट इज काम करेगी? नहीं, यहाँ काम करती है। तो ये कंट्री टू कंट्री मैटर करता है कि किस कंट्री पे काम करेगा किस पर नहीं। ये देश एक ही बात सोचता है कि माँ बाप के लिए हम कुछ भी कर सकते हैं, अपनी फैमिली की आगे की जिम्मेदारी हमारी है, उसके लिए हम कुछ भी कर सकते हैं। और हम हमेशा मेंटली ये बात अपने ऊपर सोच के चलते हैं कि वी आर रेस्पॉन्सिबल, हम रेस्पॉन्सिबल पर्सन हैं, हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटी है ये काम करना, जबकि हमसे कहा नहीं जाता, बिना कहे भी करते हैं। ये होता है एक देश की संस्कृति, ये है हमारे देश का कल्चर, ये है हमारे देश की वो ताकत जिसकी वजह से ये देश आगे है और आगे जाता रहेगा। तो हमारे पास विजन में टेस्ला ने कार रखी, फोर्ड ने भी कार रखी, और फोन और लैपटॉप बनाए एप्पल ने, और इंश्योरेंस दिया एलआईसी ने। इसके बाद में मार्केट की बात करें तो टेस्ला ने ग्लोबल मार्केट को चूज किया है, जिसमें से 50% ग्लोब ये कर चुका है, लेकिन इसका टारगेट है ऑल ओवर वर्ल्ड। तो ये 100% कंट्रीज को कवर करना चाहता है। एप्पल 100% कंट्रीज को कवर करना चाहता है। किसको कवर कर रहा है बात ये नहीं है, किसको कवर करना चाहता है, क्या विजन क्या है कि हम हमारा मार्केट क्या रहेगा, हम तो पूरी दुनिया में बेचेंगे जी। एलआईसी का भी टारगेट 100% वर्ल्ड है। इस कंपनी को ने बोला ही है कि हम फाइनेंशियल कॉन्ग्लोमरेट हैं और ट्रांस नेशनली, ट्रांसनेशनली का मतलब होता है मल्टीनेशनल कंपनी हम बनना चाहते हैं, यानी हम पूरी दुनिया में इंश्योरेंस बेचना चाहते हैं। पर एलआईसी सबसे ज्यादा सक्सेसफुल इंडिया के अंदर है। टेक्नोलॉजी की बात की जाए तो फोर्ड ने पेट्रोल और डीजल इंजन को चूज किया, जबकि टेस्ला ने ईवी को चूज किया। इसके बाद में अगर बात करी जाए आईफोन की, इन्होंने अपना खुद का आईओएस बनाया, आ, ये एंड्रॉइड पे नहीं गए। यहीं सैमसंग में लिखूं तो वो एंड्रॉइड पे गए। और इंश्योरेंस के अंदर टेक्नोलॉजी की बात की जाए तो यहाँ पर कोई टेक्नोलॉजी का खास रोल नहीं है, इन्होंने एक्चुरियल्स वगैरह हायर करे हुए हैं बस कैलकुलेशन के लिए। तो विजन आपके पास क्या करता है, विजन प्रमोटर का वो थॉट है, वो आइडिया है जिसके ऊपर पूरी कंपनी काम करेगी। विजन पूरी कंपनी को काम करने के लिए मोटिवेट करता है, एक डायरेक्शन देता है ऊपर से नीचे तक पूरे के पूरे ऑर्गेनाइजेशन में जितना भी स्टाफ है कि हम क्या बनाना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं, फ्यूचर में हम क्या पहुंच, कहां पहुंचना चाहते हैं। विजन अगर जो जनता है उससे भी कनेक्ट कर जाए तो फिर बड़ी बात हो जाती है। जैसे एलआईसी ने कनेक्ट किया है, फोर्ड ने कनेक्ट किया था every car in every car in every garage, तो हर फैमिली को ये लगा कि फोर्ड का विजन है हमारे साथ कनेक्ट होना, वो हमारे घर में भी गाड़ी खड़ी करवाना चाहते हैं तो कनेक्ट कर पाए। तो अगर आप अपने विजन को जनता से कनेक्ट कर पाते हैं तो इससे बड़ी कोई बात नहीं हो सकती, फिर आपकी कंपनी किसी भी हालत में फेल नहीं होगी। इवन जो कंपनी स्टार्ट की जाती है वो एक विजन के साथ की जाती है। विजन क्या रहता है, आ, आप लोगों ने प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच, ये बिजनेस करने की सबसे बढ़िया अप्रोच है। प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच में क्या होता है कि हम पहले ये देखते हैं कि आज आखिर क्या प्रॉब्लम चल रही है, मार्केट में किस चीज की समस्या है, फिर उसको सॉल्व करने के लिए हम कोई प्रोडक्ट लॉन्च करते हैं। तो वो कंपनी किस विजन के साथ आई, एक प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच के साथ आई। तो अगर आप एक प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच को लेके आते हैं या आप ह्यूमन बीइंग की लाइफ को अपग्रेड करने के हिसाब से आते हैं, वो कंपनी कभी भी फेल नहीं होगी। बाकी करंट बिजनेस जो बहुत सारे चल रहे हैं, अब जैसे मान लीजिए एक कंपनी एफएमसीजी प्रोडक्ट बेच रही है, दाल चीनी आटा ये सब, आप भी बेचने लग जाइए, तो इसमें आपने जनता को कुछ खास नहीं दिया। लेकिन अगर आप उसी आटे के अंदर कुछ ऐसे विटामिन प्रोटीन, कुछ ऐसी चीजों को एड ऑन कर दें जिससे लोगों को लगे कि ये हमारे लिए बहुत बढ़िया है, तो कितनी कामयाबी मिलेगी। उसका एक एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूं, बिस्लेरी। बिस्लेरी जो पानी है और बाकी सारे पानी है, दोनों में फर्क है। बाकी सारे पानी है कि ड्रिंकेबल पानी है, और जो बिस्लेरी है उसके अंदर कई सारे मिनरल विटामिन्स मिले होते हैं, मिनरल्स बेसिकली, तो उसका नाम है मिनरल वाटर। तो एक होता है पैकेज्ड वाटर, जब आप कोई भी बोतल खरीदें पानी की तो उस पर लिखा होता है वो पैकेज्ड वाटर है। पैकेज्ड वाटर का मतलब है ये साफ सुथरा पानी और आप पी सकते हैं। मिनरल वाटर का मतलब होता है इसमें कुछ मिनरल्स को एड ऑन किया गया है। और पानी पीने की बताइए कौन सी बोतल सबसे ज्यादा बिकती है? बिस्लेरी। तो अगर आप कस्टमर को कुछ एड ऑन करके देंगे तो फिर आपका प्रोडक्ट और भी ज्यादा चलेगा, ठीक है। तो विजन हमारे पास क्या रहेगा? विजन प्रमोटर की थॉट रहेगी जो पूरे कंपनी को डायरेक्शन देगी। ये लॉन्ग लास्टिक है, ये फ्यूचर के हिसाब से बनाया जाता है कि आखिर हम फ्यूचर में कहां जाना चाहते हैं। प्रोडक्ट के बारे में आपको सोचना है, कस्टमर के बारे में सोचना है, मार्केट कहां कौन सी होगी और टेक्नोलॉजी आप क्या लेंगे, इसे हम विजन कहेंगे। यानी विजन, विजन है फ्यूचर में आप कहां पहुंचना चाहते हैं। ये कंपनी का ब्लूप्रिंट है, कंपनी के फ्यूचर का ब्लूप्रिंट है। ब्लूप्रिंट का मतलब होता है एक चीज को सोचना कि भाई हम इस तरह से पहुंचेंगे, एक रास्ते को तय करना। तो जो विजन है वो आपकी पूरी कंपनी का डायरेक्शन कैसे चलेगा, हम कौन सी पॉलिसीज फॉलो करेंगे, कौन सी स्ट्रेटजी अपनानी चाहती है, इन सब चीजों को पूरा पूरा एक आइडिया देता है। तो सबसे पहले एक कंपनी की स्टार्ट हो, स्टार्टिंग होती है एक थॉट के साथ, एक विजन के साथ। देखते हैं विजन के बारे में क्या कहा गया है, आ जाइए। विजन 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 विजन, आ जाओ भाई। विजन देखिएगा, विजन के बारे में पढ़ते हैं पेज नंबर 1.10 पर। बहुत सिंपल है। Top management views about the company direction. तो टॉप मैनेजमेंट कंपनी किस डायरेक्शन में जाना चाहती है, एंड प्रोडक्ट क्या होगा, कस्टमर क्या होगा, मार्केट क्या होगा, टेक्नोलॉजी क्या होगा, focus constitute the strategic vision of the company. बिल्कुल सिंपल डेफिनेशन। तो टॉप लेवल ऑफ मैनेजमेंट का कंपनी को लेकर कंपनी किस डायरेक्शन में जाएगी, और दूसरा प्रोडक्ट, कस्टमर, मार्केट और टेक्नोलॉजी पर आपका क्या फोकस है, ये स्ट्रेटेजिक विजन बताता है कंपनी का। Strategic vision delineates management's aspiration. Management की आकांक्षा क्या है, वो इस बिजनेस से क्या एक्सपेक्टेशन लेकर बैठा हुआ है। Providing a Panoramic view of where we are to go. तो हम कहां जाना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं, क्या आइडिया था। And convincing rationale for why this make good sense for the business. तो हम इस बिजनेस में क्यों आए, हमारे मैनेजमेंट की एक्सपेक्टेशन क्या है, हम कहां जाना चाहते हैं, ये विजन स्टेटमेंट क्लियर करता है आपका। Strategic vision thus point out particular direction. Direction क्या होगा, जैसे मान लीजिए हमें कार बनानी है तो कार बनाने के डायरेक्शन में हम लोग जा रहे हैं। Chart a strategic path to be followed in future. पूरे फ्यूचर में हम क्या चीज फॉलो करेंगे उसका एक स्ट्रेटेजिक पाथ तैयार कर देता है। And moulding organisation identity. Moulding का मतलब शेप देना, एक आइडेंटिटी जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको आइडेंटिटी को एक शेप देता है कि भाई फोर्ड कंपनी क्या है, ये मोटर्स बनाते हैं, ठीक है। A clearly articulated strategic vision communicates management aspiration to stakeholders. तो एक विजन अगर क्लियरली बताया गया है तो मैनेजमेंट ने क्या सोचकर कंपनी चालू की है ये स्टेक होल्डर्स को क्लियर पता चल जाता है। जैसे फोर्ड का क्लियर है कि भाई ये कार बनाते हैं और ये कार बनाकर देंगे। स्टेक होल्डर्स के अंदर कौन कौन आएगा, स्टेक होल्डर के अंदर हमारे शेयर होल्डर, हमारे जो भी हमारे बैंक हैं, जो भी हमारे कस्टमर हैं, हमारे एम्प्लॉइज हैं, हमारे सप्लायर हैं, गवर्नमेंट है, हमारे ऑर्गेनाइजेशन से कनेक्टेड सारे लोग किसी भी तरीके से जिनका इंटरेक्शन है वो इंटरनल हो या एक्सटर्नल हो, स्टेक होल्डर्स के अंदर आ जाते हैं। तो स्टेक होल्डर्स को मैनेजमेंट का क्लियर है कि भाई ये कंपनी ये काम करती है, ये कंपनी इस डायरेक्शन में जा रही है, इसकी सोच इस तरह की है। Okay, and help steer the energies of company personnel in a common direction. तो हमारी कंपनी के जितने भी एम्प्लॉयज हैं उनको एक कॉमन डायरेक्शन में ले जाने में विजन हेल्प करता है। For instance, Henry Ford vision of a car in every garage. तो हेनरी फोर्ड ने कहा था, उनका विजन था कि कार हर गैरेज में खड़ी होगी। Had power because it captured the imagination of others. दूसरों की इमेजिनेशन भी कैप्चर कर ली, क्योंकि हर बंदे को लग रहा था यार फोर्ड तो हमारे बारे में सोच रहा है, हमारे गैरेज में भी कार खड़ी करवाएगा। जिसके भी गैरेज में कार नहीं है उसको लग रहा है जो कार खरीदना चाहता है, मेहनत कर रहा है कि फोर्ड की थॉट कितनी बढ़िया है, उस कंपनी के साथ अब ये मिक्स हो जाएगा। अब इनके जो कस्टमर्स हैं, जो फ्यूचर कस्टमर हो सकते हैं, वो सब कनेक्टेड हो जाएंगे और इस कंपनी को बहुत फायदा होगा। Added internal effort to mobilize the Ford Motor Company resources and served as a reference point for gauging the merits of company strategic action. Gauging का मतलब होता है किसी चीज को मेजर करना। तो ये क्या करेगा, इंटरनल एफर्ट्स उसमें हेल्प करेंगे। अब क्योंकि कंपनी ने क्या करा, दूसरे को, कस्टमर को, जो फ्यूचर कस्टमर हो सकता है या एग्जिस्टिंग कस्टमर है, जितने भी पीपल है, उनको ये बता दिया कि हम हर गैरेज में कार खड़ी करना चाहते हैं। सोचिए इसके शेयर्स कितने मार्केट में बिकने लगे होंगे, क्योंकि इस कंपनी की सोच ब्रॉड है, ये कस्टमर्स के साथ कनेक्ट हो रहा है, हर किसी के घर में कार पहुंचाना चाहता है। इससे इकोनॉमिकली हर फैमिली कितनी स्ट्रांग हो जाएगी। देखो घर में कार तो होनी चाहिए ना, हर जिसके भी घर में कार नहीं है वो ये बात सोचता है कि घर में यार एक गाड़ी लेनी है जिससे हम पूरी फैमिली साथ में जा सकें। कनेक्ट कर दिया इमोशंस को। Okay, अब इसके बाद में स्टडी मैट ने एचडीएफसी बैंक का, एलआईसी का और एप्पल का विजन बताया है। एचडीएफसी बैंक का विजन है a world class Indian bank, तो हम एक वर्ल्ड क्लास इंडियन बैंक बनना चाहते हैं, ठीक है। एलआईसी का विजन है ट्रांसनेशनली यानी international competitive financial conglomerate of significance to society and pride of India, ठीक है। हम इंडिया का प्राइड बनना चाहते हैं और फाइनेंशियल कॉन्ग्लोमरेट मल्टीनेशनल लेवल पे बनना चाहते हैं, एक मल्टीनेशनल कंपनी बनेंगे हम इन फ्यूचर, सारी कंट्रीज में हम सर्व करेंगे। ये विजन है, विजन लॉन्ग लास्टिंग होता है, उसे पाने में समय लगता है। एप्पल का कहना है, एप्पल का जरा विजन देखिए, we will we believe that we are on the face of the earth to make great products and that is not changing. इनका विजन है कि हम ये मानते हैं कि हम अर्थ पे गुड ग्रेट प्रोडक्ट्स देने के लिए और ये कभी चेंज नहीं होगा। इनका विजन क्लियर है कि एप्पल हमेशा हाई क्वालिटी प्रोडक्ट ही देगा। LIC pride of India word लिखा है, यानी इंडिया को सबसे पहले लेके चलेगा और फाइनेंशियल कॉन्ग्लोमरेट ग्लोबल लेवल पर बनेगा, ठीक है। और एचडीएफसी का है कि हम एक वर्ल्ड क्लास बैंक बनेंगे, लेकिन बैंक हम इंडियन ही रहेंगे, इंडियन बैंक बनेंगे, ओके। तो विजन क्या कहता है, जब आप विजन बनाते हो आपका एक आइडिया कि आप आखिर क्या करने आए हो कि भाई हम वर्ल्ड क्लास इंडियन बैंक बनने आए हैं, हम एक कॉन्ग्लोमरेट बनेंगे फाइनेंशियल, यानी फाइनेंशियल सारे प्रोडक्ट हम प्रोवाइड करेंगे एलआईसी। एप्पल हम ग्रेटेस्ट ग्रेट प्रोडक्ट प्रोवाइड करेंगे और ये हमारा चेंज नहीं होगा। ये है विजन। तो विजन आपका अगर हम इसको समराइज करें, बड़ी छोटी सी डेफिनेशन है, तो विजन को अगर हम देखें तो विजन बड़ा क्लियर है। कंपनी किस डायरेक्शन में जानी है मैनेजमेंट के हिसाब से, प्रोडक्ट, कस्टमर, मार्केट और टेक्नोलॉजी फोकस आपका क्या है, आप कहां जाना चाहते हैं, where we are to go. Strategic vision क्या करेगा, डायरेक्शन बताएगा, आपको पाथ बताएगा आगे जाने का, आपके ऑर्गेनाइजेशन की आइडेंटिटी को शेप देगा कि आप इस तरीके के ऑर्गेनाइजेशन है, आप टीवी मैन्युफैक्चरर हैं, आप कार मैन्युफैक्चरर हैं या आप IT company है, वो शेप दे देगा। अगर आपने क्लियरली विजन को बताया, क्लैरिटी है उसके अंदर, तो मैनेजमेंट की जो एस्पिरेशन है वो स्टेक होल्डर तक पहुंच जाएंगी विजन को पढ़कर ही, और जो भी कंपनी की एनर्जी है पर्सनल की, वो एक कॉमन डायरेक्शन में काम करेगी। इसके बाद में इनके विजन आ गए। अब essential of strategic vision, essential क्या क्या हो सकते हैं? एसेंशियल बहुत ही सिंपल है। सबसे पहली चीज, विजन एक क्रिएटिव चीज है। देखो, कोई भी कंपनी में आप किसी सोच के साथ कोई बिजनेस स्टार्ट करते हो तो ये क्रिएटिविटी का पार्ट है कि आपने सोचा कि हम आखिर कहां जाना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं, फ्यूचर क्या होगा। एक बिजनेस स्टार्ट करते हुए बहुत दूर की सोच रखना, तो ये क्रिएटिव है। ये इंटेलिजेंट एंटरप्रेन्योरशिप का एक एक्सरसाइज है, यानी हिस्सा है। एक इंटेलिजेंट एंटरप्रेन्योरशिप ही इतनी दूरदर्शिता वाली बात सोच सकते हैं। इसके अलावा विजन ऐसा होना चाहिए जो लोगों के अंदर जोश भर दे। एंथुजियाज्म यहां पर बोला गया है कि एंथुजियास्टिक, एंथुजियाज्म जोश भर दे कि हाँ भाई हम ये करेंगे, हम हर घर में गाड़ी पहुंचाएंगे, हम वर्ल्ड क्लास इंडियन बैंक बनेंगे, हम ग्रेट प्रोडक्ट बनाएंगे। विजन जोशीला होना चाहिए, एम्प्लॉइज के अंदर जोश भर दे, यस ये करेंगे। जैसे NAMIT ARORA CLASSES का विजन है कि पेपर को आसान बनाना, हमारा सिर्फ एक ही विजन है, पेपर को आसान बनाना और बच्चों के नंबर आए, तो क्या पेपर को आसान बना देंगे, नंबर लेकर आएंगे, यस। इसके अलावा विजन ऐसा होना चाहिए जो डायरेक्शन कंपनी को दे पाए क्लियर वे में। तो हमारे एसेंशियल में क्रिएटिव थॉट है, इंटेलिजेंट एंटरप्रेन्योरशिप की एक्सरसाइज है, एंथुजियाज्म क्रिएट करने वाला है और क्लियरली बताएगा कि डायरेक्शन कंपनी का क्या होगा, ऑर्गेनाइजेशन किस तरफ आगे बढ़ने वाला है। This is called as vision. बहुत ही सिंपल है, बहुत आसान। विजन के बाद में हमारे पास दूसरी चीज आती है मिशन। अब जरा देखिए भाई, विजन तो आ गया कि भाई एक सोच आ गई, एक थॉट आ गई कि हम क्या करना चाहते हैं। इसके बाद में दूसरी चीज आती है मिशन। मैं दोनों को कनेक्ट करके बताऊंगा। पहले मैं मिशन के बारे में हल्की फुल्की बात करूंगा। मिशन बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले तो सबसे पहले विजन आएगा, विजन के बाद ही STRATEGIC MANAGEMENT शुरू होता है। जब आपको पता ही नहीं आपको बिजनेस क्या करना है तो फिर आपका बिजनेस कैसे स्टार्ट होगा। तो क्या बिजनेस करना है, फ्यूचर में कहां जाना चाहते हो, कंपनी स्टार्ट क्यों की है, it is called as vision. पूरी कंपनी को एक डायरेक्शन देता है, ठीक है। मिशन है आपका प्रेजेंट, आखिर आप अभी क्या कर रहे हो। तो जैसे मैं नाम देता हूं Tesla, Apple, LIC, HDFC, ठीक है, ओके। यहां पर मैं लिखता हूं विजन, शॉर्ट में लिखूंगा, ठीक है। अब टेस्ला का विजन था कि हम सुप्रीम टेक्नोलॉजी इनोवेशन देंगे, तो इन्होंने एक विजन रखा कि हम जी इनोवेशन देंगे पूरी कंट्री को, वो पूरे ग्लोब को। एप्पल ने कहा हम ग्रेट प्रोडक्ट बनाएंगे जी, और ये बात हम बदलेंगे नहीं, ओके जी। एलआईसी ने कहा हम फाइनेंशियल कॉन्ग्लोमरेट बनाएंगे, यानी हर तरीके का फाइनेंशियल प्रोडक्ट हम सर्व करेंगे। एचडीएफसी ने कहा हम वर्ल्ड क्लास इंडियन बैंक बनेंगे, ओके। ये हो गया विजन। ये कंपनी खुलते के टाइम की सोच है, ये लॉन्ग लास्टिंग होती है और पूरी कंपनी इसी पे चलती है life time. Life time company, company का एक जो सेटअप होता है ना, जो फाउंडेशन है, आप कह सकते हैं ये फाउंडेशन स्टेटमेंट है। विजन एक फाउंडेशन स्टेटमेंट है। जब आपने कंपनी चालू करी तो आपका विजन क्या था। जैसे मैं अगर आप लोगों से पूछूं, यहां पे मैं एक सीए स्टूडेंट लिखता हूं, ये बिजनेस से रिलेटेड नहीं है, लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि आपका विजन क्या है और मिशन क्या है, आपको विजन और मिशन में फर्क पता चल जाएगा।
आप कहेंगे कि आपका मिशन है सीए बनना, राइट? आज की डेट में तो आप ये बोलेंगे कि आपका मिशन सीए बनना है। क्या सीए बनना लॉन्ग लास्टिंग एक ऑब्जेक्टिव है? नहीं सर, मेरा जो है मिशन है सीए बन के प्रैक्टिस करना। अच्छा सर, मेरा मिशन है सीए बन के जॉब करना। मैं आपको बता दूं, दुनिया के हर इंसान का, हर इंसान का अगर आप उठा के देखेंगे ना, तो उसका जो विजन मिलेगा ना, वो एक ही मिलेगा, वो है एक अच्छा इंसान बनना। इससे ऊपर कुछ नहीं है, एक अच्छा इंसान बनना, ये हमारा विजन होता है। ये विजन है लॉन्ग लास्टिंग। क्या एक अच्छा इंसान बनना एक शॉर्ट टर्म प्रैक्टिस है या लॉन्ग टर्म प्रैक्टिस है? बहुत जल्दी खत्म हो जाती है। बहुत, मैं आपको बताऊं, मैं सालों से अच्छा इंसान बनने की कोशिश कर रहा हूं, लेकिन मुझे अभी भी कभी-कभी कुछ ना कुछ कमी अपने अंदर फील हो जाती है। आप लाइफ में कभी भी देखिएगा, विजन है अच्छा इंसान बनना, मेरी पूरी जिंदगी निकल जाएगी। आपको बोलना आ जाएगा, लेकिन कब क्या बोलना है ये सीखने में सालों साल लग जाते हैं। तो अगर आप एक अच्छे स्पीकर बनना चाहते हैं, आप एक अच्छे इंसान बनना चाहते हैं, तो उसमें बहुत टाइम लगता है। मेरे साथ में कई सारी चीज़ें हुई, ऐसा नहीं है मैं अभी भी एक अच्छा इंसान हूँ, लेकिन मैं जितना अच्छा इंसान बनना चाहता हूँ शायद उसमें भी टाइम लगेगा। लाइफ में जब अलग-अलग फेजेस आते हैं ना, तो इंसान धीरे-धीरे सीखता है इस चीज़ को। जैसे कि शादी से पहले पढ़ाई के टाइम पर अच्छा इंसान बनना क्या है, तो हम लोगों को छोटी-छोटी सी बातें सिखाई जाती हैं। झूठ नहीं बोलना है। आपको एक टाइम पे पता चलेगा कई जगह तो झूठ भी बोलना पड़ता है। तो क्या हम झूठ बोलने से बुरे इंसान हो गए किसी जगह पे? ये चीज़ ने मेरे को बहुत परेशान किया लाइफ में कि भाई झूठ नहीं बोलना, और तो क्या कहीं पे झूठ बोलना भी पड़ सकता है? तो क्या झूठ बोलना अच्छाई है या बुराई है? पॉइंट है आपकी नीयत क्या है, मैं समझ पाया। अगर आपकी नीयत साफ है, यानी आप झूठ बोल रहे हो किसी अच्छे काम के लिए, तो आपने आज झूठ ही बोला है, लेकिन आगे वो किसी अच्छे काम की वजह से आज आपने झूठ बोला है, तो इसमें कोई बुराई नहीं है, ये ठीक है। मैं अभी तक ये सीखा हूं, अभी लाइफ में मेरे को आगे और एक्सपीरियंस मिलेंगे, मैं और चीजें सीखूंगा। मैंने सीखा झूठ नहीं बोलना है, बेईमानी नहीं करनी है, गलत नहीं करना। फैमिली ने ये सिखाया, सबकी फैमिली ये सिखाती है, किसी की फैमिली किसी को नहीं बोलती कि जा भाई चोरी कर, झूठ बोल, मक्कार बन जा। तो एक अच्छा इंसान बनना ही सब कुछ है। सीए बनना उसके सामने बहुत छोटी चीज है। आप सीए नहीं होते डॉक्टर होते, डॉक्टर नहीं होते इंजीनियर होते, इंजीनियर नहीं होते कोई और नौकरी कर रहे होते, कोई बिजनेस कर रहे होते, कुछ भी कर रहे होते। अपनी लाइफ के लिए पैसा कमाना, पैसा कमाना एक विजन नहीं है। पैसा कमाना बहुत छोटी सी चीज है। जब तक पैसा आता नहीं है ना, तब तक ऐसा लगता है पैसे की बहुत वैल्यू है। जब आप उसमें कामयाबी पा लेंगे ना, उसके बाद आपको लगेगा पैसे की उतनी वैल्यू नहीं है, वैल्यूज की वैल्यू है। सच बोलना, बुरा ना करना, अच्छा करना, किसी की हेल्प कर पाना। आप किसी को सड़क भी पार करवा दीजिए बूढ़े इंसान को, दो तीन दिन तक मन में अच्छा लगता रहता है। तो ये जो लाइफ में अगर आप एक सुकून की नींद लेना चाहते हैं, एक अच्छी जिंदगी जीना चाहते हैं, तो अपने जीवन का एक ही टारगेट रखिए कि आपको एक अच्छा इंसान बनना है। इससे ऊपर कुछ नहीं है, इसके ऊपर दुनिया में कुछ भी नहीं है।
हर कोई अपने साथ में सिर्फ एक अच्छा इंसान ही चाहता है, हर कोई उससे कनेक्ट रहना चाहता है, हर कोई उसकी रेस्पेक्ट करता है और वो उसकी आत्मा शांत रहती है, उसकी आत्मा में बोझ नहीं होता कि मैं कुछ गलत कर रहा हूँ, कोई गलत काम कर रहा हूँ। तो मुझे लगता है कि एक जो विजन है वो एक अच्छा इंसान बनना हो सकता है। ठीक है, अब बात करते हैं मिशन की। मिशन में मैं सीए स्टूडेंट को यहाँ पे हटाता हूं, मैं तो यहाँ पे एक ह्यूमन बीइंग लिखता हूं, ह्यूमन। हाँ जी, अब जरा मिशन की बात करते हैं। मिशन, ये जो विजन है ये लाइफ टाइम है, ये फ्यूचर में आप एंड ऑफ द डे कहां पहुंचना चाहते हैं इसको बताता है। तो हम पूरे, हम इनोवेशन करना चाहते हैं, ठीक है जी, हम ग्रेट प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं, तो ये तो लाइफ टाइम चलता ही रहेगा ना। ग्रेट प्रोडक्ट के बाद दूसरा प्रोडक्ट, दूसरा तीसरा प्रोडक्ट, इनोवेशन तो चलते ही रहेंगे। फाइनेंशियल कॉन्ग्लोमरेट में आप तो नई नई फाइनेंशियल सर्विस लाते रहोगे। एलआईसी हर छह महीने पे एक नया प्लान ले आती है, तो ये क्या नई फाइनेंशियल सर्विस ले आए ना। इसके अलावा एचडीएफसी है, एचडीएफसी नए नए प्लान्स, नए नए एफडी प्लान्स, नए लोन प्लान। वैसे मेनली ये हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है तो घर के लिए लोन देती है, लेकिन इन्होंने बाकी भी सारे काम कर रखे हैं। ठीक है, मिशन बताता है आपके प्रेजेंट को, ये आपके बिजनेस का पूरी की पूरी कहानी बता देता है। मिशन बताता है कि टेस्ला साहब आप इनोवेशन करना चाहते हैं, ये आपका विजन है, लेकिन आप आज कहां खड़े हैं, आप आज क्या कर रहे हैं, आप जो कर रहे हैं आपका मार्केट शेयर क्या है, आपका कस्टमर क्या है, आप कस्टमर की कौन सी नीड को फुलफिल कर रहे हैं। ध्यान से सुनना, मिशन पूरी कहानी आपकी आज तक की क्लियर करता है कि कंपनी खुलने से लेकर और आज तक आप कहां खड़े हैं, और यह भी बता देता है कि जो आपकी आज की स्थिति है कि आप फ्यूचर में कहां जाएंगे। तो मिशन कहता है टेस्ला साहब आप इनोवेशन करना चाहते हैं, आपका विजन है, बहुत अच्छी बात है, आप आज कहां खड़े हैं? तो आप ये कहते हैं हमने ईवी कार्स बनाई हैं जो दुनिया की सबसे बेहतरीन कार है। तो क्या क्लियर हुआ, इन्होंने ईवी बनाई है, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स में आ, इन्होंने फोर व्हीलर को कार को चूज किया है। ये लग्जरी सेगमेंट की कार बनाते हैं, इनका कस्टमर प्रीमियम कस्टमर है। इन्होंने ऑल ओवर वर्ल्ड में कार को पहुंचाना है, लेकिन अभी पहुंचा नहीं पाए। प्रेजेंट बताओ भी, प्रेजेंट इंडिया में तो अभी टेस्ला नहीं आई, टेस्ला आने वाली है, एग्रीमेंट हो गया, सब हो गया। तो इनका जो मार्केट है वो क्या है, इनका मार्केट जैसे यूएसए, यूरोप, ये इन्होंने कवर कर लिया है। अच्छा जी, और इसके अलावा आपके जो कस्टमर हैं वो प्रीमियम हो गए, आप कार बनाते हो लग्जरी, ईवी बनाते हो, ईवी में कौन सी टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हो, कौन सी बैटरी यूज कर रहे हो, वो लिथियम बैटरी है या वो ड्राई बैटरीज हैं, वो बताइए। आपकी कार के अंदर क्या-क्या फीचर्स हैं, क्या डिफरेंस है बाकी कंपनियों से आपकी कार के अंदर, आपकी कार के ईवी के अलावा और अदर फीचर्स में क्या फर्क है, आपकी जो इंजन, जो मोटर है, उस मोटर का बाकी जो बाकी कंपनियां भी तो ईवी बना रही हैं, उनसे आप में क्या डिफरेंस है, आप उनसे कैसे ऊपर हो, उनसे कैसे बेटर हो, यानी जो भी एनवायरनमेंट आपके चारों तरफ है, आपके कॉम्पिटिटर्स हैं, आप उनमें बेटर कैसे हो, आपकी स्ट्रेंथ क्या है, वो मिशन के अंदर पता चलती है। आप अभी क्या कर रहे हो, आपका मार्केट शेयर कितना है अभी, आपका मार्केट शेयर बीस परसेंट है, तीस परसेंट है, चालीस परसेंट है, आपकी आरओआई कितनी है अभी, आप कितने रुपए सालाना कमा रहे हो, कितना डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो, बिजनेस की पोजीशन आपकी क्या है, आपके आर एन डी डिपार्टमेंट के अंदर अभी क्या चल रहा है, जिससे पता चले कि आखिर आप फ्यूचर में क्या करने वाले हो। ये मिशन के अंदर क्लियर होता है। यानी मिशन बताता है हमारी एग्जिस्टिंग हर एक सिचुएशन, हमारा कस्टमर कौन है, हम किस नीड को सर्व कर फुलफिल कर रहे हैं कस्टमर की, हमारा मार्केट क्या है, हमारा एग्जिस्टिंग बिजनेस क्या है। तो बिजनेस अभी ईवी कार है, इनोवेशन की बात हुई थी, लेकिन ईवी कार बना रहे हो, और भी बहुत सारी चीजें इनोवेशन में हो सकती है। मैं अभी कार को ही लेके चल रहा हूँ, ठीक है। तो हम अभी क्या बिजनेस करते हैं, कार बना रहे हैं, ईवी की कार बना रहे हैं। आर एन डी डिपार्टमेंट में काम चल रहा है कि हम क्या करेंगे, अब सोलर सिस्टम से कार चलाएंगे जी। तो आर एन डी डिपार्टमेंट बताएगा आप फ्यूचर में क्या प्रोडक्ट बनाने वाले हैं, आप किन कस्टमर्स को सर्व कर रहे हैं, तो प्रीमियम कस्टमर को ही सर्व कर रहे हैं आप अभी। आपका मार्केट शेयर कितना है जी, मेरा twenty thirty percent market share, okay जी। आपकी आरओआई कितनी है, आपकी स्ट्रेंथ क्या है, आपके यहां पर कंपनी में काम करने वाले जो स्टाफ हैं वो कितने स्किल्ड हैं। तो आपका जो एग्जिस्टिंग बिजनेस अभी चल रहा है वो है मिशन। तो मिशन स्टेटमेंट बताता है कि हमारी एग्जिस्टिंग बिजनेस पोजीशन क्या है। अब जैसे मैं बात करूं एप्पल की, तो एप्पल अभी लैपटॉप बनाता है, एप्पल मोबाइल बनाता है। मैं दो चीजों को लेके चलता हूं, है ना, ऐसे तो फिर आई वॉच, आई बहुत सारी चीजें आ जाएंगी। तो आईफोन बनाता है, लैपटॉप बनाता है। इनकी स्पेसिफिकेशन है कि इन्होंने अपना एक आईओएस अपना ऑपरेटिंग सिस्टम डेवलप कर रखा है। इनका मार्केट इस टाइम वर्ल्ड है, ये पूरे hundred percent all over world ये फैल चुके हैं। इसके अलावा इनके आर एन डी डिपार्टमेंट में मान लीजिए काम चल रहा है टीवी के ऊपर कि हम अब हाई क्वालिटी टीवी बनाएंगे, तो इसका मतलब फ्यूचर में आप टीवी के अंदर भी जाने वाले हैं। तो मिशन स्टेटमेंट बताता है कि आपकी स्ट्रेंथ क्या है, आप कहां तक पहुंच गए, एप्पल का मार्केट शेयर कितना है, प्रॉफिट शेयर कितना है, ये सारी चीजें मिशन स्टेटमेंट के अंदर आ जाएंगी। आपका पूरा एग्जिस्टिंग सब कुछ मिशन स्टेटमेंट के अंदर कवर होगा। यानी विजन फ्यूचर को बताता है लॉन्ग लास्टिंग कहां पहुंचना है, लेकिन मिशन बताता है कहां पहुंच चुके हैं, क्या कर रहे हैं, क्या बना रहे हैं। विजन बताता है हम ऐसे ऐसे इस इस लाइन में काम करेंगे, हम सॉफ्टवेयर बनाएंगे, हम हार्डवेयर बनाएंगे, हम कार बनाएंगे। मिशन बताता है कौन सी कार, कैसी कार, किस कस्टमर को, कितने मार्केट शेयर पर, क्या टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हो और आर एन डी डिपार्टमेंट में क्या कर रहे हो, यानी फ्यूचर में कहां पहुंचने वाले हो, तुम्हारी फ्यूचर की ग्रोथ कितनी होगी, तुम आने वाले कुछ सालों में कहां पहुंच जाओगे, ये सब मिशन स्टेटमेंट बताता है। मिशन स्टेटमेंट अब एलआईसी क्या करता है जी, इंश्योरेंस देता है अलग अलग तरीके के, और हाउसिंग फाइनेंस है इसका, एलआईसी फाइनेंस, हाउसिंग फाइनेंस, इस तरीके की सर्विसेज। बाकी इसमें आप और भी फाइनेंशियल सर्विसेज मिलती हैं। एचडीएफसी बैंक क्या करता है, हाउसिंग लोन भी देता है, कार लोन भी देता है। तो और जी सेविंग अकाउंट भी चलते हैं इसके अंदर, इसकी एफडी भी चलती हैं। तो मिशन स्टेटमेंट बेसिकली बताता है कि आप अभी कहाँ तक पहुंचे हैं और आप किस चीज पे काम कर रहे हैं। जैसे कि अभी मैं एक ह्यूमन बीइंग को इन्वॉल्व कर रहा हूं इसमें, जबकि वैसे फाइनेंशियल बात करनी चाहिए, फाइनेंशियल पे भी आ जाएंगे, छोटी सी बात है, क्योंकि हमने एक अच्छा इंसान बनने वाली बात की थी, तो एक अच्छा इंसान बनना है। मैंने देखिए क्या करा, मैंने गुस्सा बहुत ज़्यादा आता था मेरे को, बहुत ज़्यादा गुस्सा आता था बचपन में, और मैं सामान वगैरह भी तोड़ देता था। मैंने इसके ऊपर पूरा काम किया, मैं अभी तक गुस्सा पूरी तरीके से ख़त्म कर चुका हूँ, मेरे को गुस्सा नहीं आता। ठीक है जी। और क्या किया आपने? सच बोलने की मेरी आदत है, किसी भी हालत में मैं झूठ नहीं बोलता, कभी नहीं। ओके जी, सच बोलते हैं, झूठ नहीं बोलते। लालच मेरे अंदर बिल्कुल भी नहीं है, मेरे को किसी चीज़ का लालच नहीं। हाँ, लेकिन मेरे अंदर अभी जो एग्जिस्टिंग है वो पता है क्या है, मैं आपको क्लियर ले थोड़ा सा जेलसी इशू मेरे अंदर बचा है, पहले बहुत था लेकिन अब थोड़ा सा बचा है, इसके ऊपर मैं काम कर रहा हूँ। तो अच्छा इंसान बनने मैंने अभी तक क्या करा, गुस्सा छोड़ दिया, सच बोलता हूँ, ऑनेस्टी है और कमिटमेंट है। बच्चों को अगर कमिटमेंट कराए, ये चीज़ करवाएंगे तो करवाएंगे। मैंने ये सोच लिया था कि बच्चों को पेपर ईजी बनवाना है। जब मैं पढ़ता था तो कॉस्टिंग और एफएम एक साथ होते थे और सबसे भारी पेपर माना जाता था। मैंने सोच लिया था कि इसको आके आसान बनाऊंगा और कॉस्टिंग एफएम को लड्डू बना दिया और एसएम को अब लड्डू बना रहे हैं। तो मेरा एक ही टारगेट था कि पेपर्स को ईजी बनाना है। उसके लिए इतनी रिसर्च, इतनी आर एन डी, एक सबसे बड़ा काम बच्चा बन के मैंने सोचा। मैं हमेशा जब पढ़ाता हूं तो मैं सोचता हूं कि एज ए स्टूडेंट अगर मैं सोचूं तो मैं क्या सोच रहा हूं, उस लेवल पे जाके सोचता हूं, तभी मैं बच्चे को वो बात बता पाता हूं जो उस स्टूडेंट लेवल पे समझ में आए। तो आ, मैंने गुस्सा छोड़ दिया अच्छे इंसान बनने के लिए, सच बोलना, ऑनेस्टी शुरू से है, ऑनेस्टी का कभी कोई इशू नहीं रहा। थोड़ा सा मेरे अंदर दो बुरी आदतें बची हैं। जैसे हम लोग कभी साथ में बैठते हैं ना कुछ दोस्त दोस्त, तो कई बार तीसरे दोस्त की बुराई करने लग जाते हैं, ऐसा है थोड़ा सा, उसमें रस आता है ना बहुत। तो एक तो मैंने वो बिल्कुल ख़त्म कर दिया है पिछले एक दो साल से उस पर काम। अब मैं कहीं भी देखता हूँ कि किसी की तीसरे की बुराई कर रहे हैं, हम क्यों किसी की बुराई करें भाई, अच्छी बात करनी है करो, बुराई क्यों करें। और दूसरा, मैं किसी को जज नहीं करता, किसी को भी। एक इंसान ने कहा कि वो बंदा बढ़िया है तो ना मैं उसको अच्छा मानता, उसने कहा वो बुरा है ना मैं बुरा मानता। जब तक वो मेरे साथ व्यवहार में नहीं आया मैं किसी को जज नहीं करता कि वो अच्छा है या बुरा है, किसी के बोलने से नहीं मानता। तो एक थोड़ा सा जेलिस जेलिसी इशू कि भाई कई बार ऐसा लगता है कि भाई आ, कुछ लोग मतलब है थोड़ा सा जेलसी इशू, पूरा मैं ऐसे बताऊंगा नहीं, मैं उसके ऊपर काम कर रहा हूँ। आप ये मानो 95% मैंने कम कर लिया है, बस 5% बचा है। तो अच्छा इंसान बनने के लिए मैं अभी क्या कर रहा हूँ भाई, एक अच्छा इंसान बनना है, गुस्सा छोड़ दिया है, सच बोलना शुरू कर दिया है, 100% सच में शुरू से बोलता हूँ, ऑनेस्टी पूरी है, कोई फालतू की बात नहीं है एक दूसरे के साथ में बैठ के। और फ्यूचर के लिए क्या कर रहा हूँ, जेलसी के ऊपर काम कर रहा हूँ, वो भी पूरी तरीके से खत्म हो गया है। अब आगे अगला मैं देखूंगा कि क्या चीज़ मेरे को कमी नज़र आती है।
तो वो चीज़ और मैं इंप्रूव करूंगा, ये लाइफ टाइम चलता रहेगा। और ये मिशन है, ये मेरा आज और फ्यूचर सब बता रहा है। तो अब मैं इस चीज को यहां से हटाता हूं। अब हम आते हैं फाइनेंशियल उस पर, ऐसे ही स्टेप बाय स्टेप चलता है। तो विजन बताता है जी हम इनोवेशन करेंगे, मिशन बताता है कि तुमने करा क्या है वो बताओ, और फ्यूचर तुम्हारा इससे दिखने लगेगा। तुम्हारे जो बिजनेस की रिसोर्सेज हैं वो मिशन स्टेटमेंट के बेसिस पे ही यूज होंगी, क्योंकि बिजनेस रिसोर्स तो एग्जिस्टिंग पे खर्च होगा ना। तुम कार बना रहे हो तो रिसोर्सेज कार बनाने पे आपकी लगनी चाहिए। तो आपकी रिसोर्सेज कहाँ लगनी चाहिए, रिसोर्सेज किस वे में लगनी चाहिए। आप कार इनोवेशन कार के ऊपर चल रहे हैं ना, तो कार वाला आप काम कर रहे हो, ठीक है। तो हमने ईवी कार बनाई है, लग्जरी प्रीमियम गाड़ियां हैं, हमें प्रीमियमनेस देनी है। यूएसए में हम पहुंच चुके हैं, यूरोप में पहुंच चुके हैं, बाकी जगहों पे हम जाने की कोशिश कर रहे हैं। तो फ्यूचर बताता है कि आप फ्यूचर में पूरी दुनिया में फैल जाएंगे। रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के अंदर आप लोग काम कर रहे हैं सोलर पावर के ऊपर अगर, तो it means आप सोलर कार या कुछ निकालने वाले हैं इन फ्यूचर, आपका फ्यूचर भी बताता है। तो आप किस ग्राफ से यहां तक पहुंचे हैं और आज कहां खड़े हैं और आज आप कितनी मेहनत कर रहे हैं, जो आपका आगे आना डिसाइड होगा। जैसे कि आप अगर सीए की आज पढ़ाई कर रहे हैं तो वो डिसाइड करता है भाई बच्चा सुबह शाम तक पढ़ रहा है, तो वो डिसाइड करता है कि आप जल्दी एक अटेम्प्ट में सीए बनने वाले हैं, टाइम लगे। एक बच्चा पढ़ाई नहीं कर रहा, उसका प्रेजेंट है वो पढ़ाई नहीं कर रहा, तो फ्यूचर दिख रहा है कि टाइम लगेगा। एक बच्चा सुबह शाम तक लगा पड़ा है, पूरी मेहनत कर रहा है, पढ़ाई कर रहा है, उसका फ्यूचर दिख रहा है, ये निकाल लेगा इस अटेम्प्ट में। तो मिशन आपकी प्रेजेंट सिचुएशन को बताता है और प्रेजेंट सिचुएशन से आपका फ्यूचर भी इसमें दिखने लग जाता है। आ जाइए एक बार देखते हैं मिशन का। मिशन आपका एग्जिस्टिंग सिनेरियो है, आज आप क्या कर रहे हैं और फ्यूचर में कहां पहुंचेंगे। देखिएगा, A mission is an answer to the basic question, what business are we in and what we do. हम किस बिजनेस में हैं और हम क्या करते हैं, ये मिशन स्टेटमेंट बताता है। जैसे कि पहले मैं आपको मिशन स्टेटमेंट पढ़वाता हूं इनके, जैसे एलआईसी वगैरह के, एचडीएफसी बैंक, इसका मिशन स्टेटमेंट देखिए, इसका विजन क्या था, वर्ल्ड क्लास इंडियन बैंक बनना। अब जरा देखिए क्या करता है। एचडीएफसी बैंक है टू फोल्ड मिशन, यानी ये इसके प्रेजेंट दो बिजनेस हैं जो ये कर रहा है। First, to be preferred provider of banking service of target retail and wholesale customer, तो रिटेल एंड होलसेल कस्टमर को बैंकिंग सर्विस दे रहा है। The second is to achieve healthy growth in profitability, दूसरा इनका फोकस है प्रॉफिट कमाना। तो ये इंडस्ट्री के अंदर, बैंकिंग के अंदर हेल्दी प्रॉफिट कमा रहे हैं और दूसरा बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। ये इनका दो टारगेट है। एलआईसी क्या कर रहा है जी, ensure and enhance the quality of life of people through financial security. Financial security कैसे? आपने इंश्योरेंस ले लिया, आप फाइनेंशियल सिक्योर हो गए। अब आप अगर भगवान ना करे कुछ हुआ तो आप सिक्योर्ड हो, आपकी फैमिली सिक्योर्ड है। दूसरा, जो आप एलआईसी को पैसा देते हो, एक होता है टर्म इंश्योरेंस, तो टर्म इंश्योरेंस के अंदर तो प्रीमियम वापस नहीं मिलता, पर एलआईसी के मोस्ट ऑफ द जितने भी प्लान्स हैं उसके अंदर आप जितना भी प्रीमियम देते हो वो विद इंटरेस्ट आपको रिटर्न मिल जाती है, तो रिटर्न भी बहुत अच्छी देता है।
तो financial security by providing product, product यहाँ पे इंश्योरेंस की बात है, and services of aspired attribute with competitive returns, उस पर रिटर्न भी आपको देता है। And by rendering resources for economic development. Economic development किस तरीके से होता है? इकोनॉमिक डेवलपमेंट होता है अगर आपको फाइनेंशियल सपोर्ट मिलता है, आप अपने फंड्स को इकट्ठा करते हो और फंड को इकट्ठा करते जा रहे हो, एलआईसी को मान लो आप प्रीमियम दे रहे हो, फिर आपको इकट्ठा पैसा मिलता है, तो इकोनॉमिकली डेवलपमेंट होता है क्योंकि सब रिच बन रहे हैं। आपकी सेविंग की एक नेचर बनी हुई है। इवन एटीसी के अंदर भी इसकी डिडक्शन आपको मिलती है। तो टैक्स में भी रिबेट किस लिए मिल रही है, डिडक्शन किस लिए मिल रही है? क्योंकि एलआईसी ने एग्रीमेंट किया हुआ है जितना पैसा लोग सेव करते हैं ना वो फ्यूचर के लिए उनकी वेल्थ को इंक्रीज करता है, उनके लाइफ स्टाइल को इंक्रीज करता है, तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट इससे हो जाता है। ये एक पूरा प्रोसेस है। इन्वेस्टमेंट किसी भी कंट्री को, अ, इकोनॉमिकली स्ट्रांग बना देते हैं। Apple is a mission has been defined as to bring the best user experience to its customer through innovative hardware, software and services. तो एप्पल कह रहा है कि हम बेस्ट यूजर एक्सपीरियंस देते हैं, इनोवेटिव हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर है और हमारी सर्विसेज है। तो मिशन स्टेटमेंट बताता है आप कर क्या रहे हो। एचडीएफसी का मिशन था हम वर्ल्ड क्लास इंडियन बैंक बनेंगे, कर क्या रहा है अभी बैंकिंग सर्विस दे रहा है, ये बता दिया जी यहाँ तक अभी हम ये काम कर रहे हैं। एलआईसी का मिशन क्या था कि सोसाइटी को स्ट्रेंथ देनी है और इंडिया का प्राइड बनना है और फाइनेंशियल कॉन्ग्लोमरेट, ठीक है जी। और ये क्या कर रहे हैं अभी इंश्योरेंस बेच रहे हैं, उस पर अच्छे रिटर्न दे रहे हैं, इकोनॉमिक डेवलपमेंट कर रहे हैं। एप्पल का मिशन क्या था कि हम दुनिया को ग्रेट प्रोडक्ट्स देंगे, उस प्रोडक्ट्स के अंदर ये इनोवेटिव हार्डवेयर सॉफ्टवेयर पे पहुंच गए और सर्विसेज पे पहुंच गए, ये कर रहे हैं इस टाइम ये। तो ये इनका एक मिशन स्टेटमेंट छोटा सा है, ये मिशन स्टेटमेंट पूरा एक बड़ा हो सकता है जिसमें एक एक चीज क्लियर हो। Okay, A mission is an answer to the basic question, what business are we in and what we do? It has been observed that many firms fail to conceptualize and articulate the mission and business definition. अगर आप अपने मिशन को बताने में, बिजनेस डेफिनेशन को बताने में फेल हो गए तो आप अपॉर्चुनिटीज को लूज कर जाएंगे। विद the required clarity. तो अगर क्लैरिटी के साथ आपको अपने बिजनेस में आप क्या करते हैं, किस तरीके के बिजनेस में, ये आपको क्लियर नहीं है, तो आप ऑर्गेनाइजेशन में स्टेक, स्टेक होल्डर्स को नहीं बता पाएंगे कि आप क्या कर रहे हैं। तो मिशन स्टेटमेंट में बताया जाता है हम ये कर रहे हैं, ये हमारी क्वालिटी है, ये प्रोडक्ट है, हम इतना बढ़िया कर रहे हैं, हम यहाँ यहाँ सर्व कर रहे हैं। हर जगह ये चीज पब्लिश की जाती है जिससे हमारी स्ट्रेंथ पता चलती है और हम फ्यूचर में कहाँ जाने वाले हैं ये पता चलता है। तो अगर आपने विद the required clarity ये बात नहीं बताई, such firm are seen to be fumble यानी डम, गिरना, in the identification of opportunities and fail in formulating strategy to make use of opportunity, तो आप अपॉर्चुनिटीज को लूज कर जाएंगे। Okay, firms working to manage their organization strategically can not be lax यानी lenient In the matter of mission and business definition, as the two ideas are absolutely central to the strategic planning. तो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन लापरवाही नहीं कर सकता अपने मिशन स्टेटमेंट को बताने में, प्लस उसका बिजनेस पर्पज क्या है, वो आगे क्या करने वाला है और क्या कर रहा है। तो अगर आप इसको बताने में लीनियंसी कर गए तो ये अफोर्ड नहीं किया जा सकता। ये दो चीजें हैं, मिशन एंड बिजनेस डेफिनेशन, जो इंपॉर्टेंट है। मिशन के अंदर ही बिजनेस डेफिनेशन भी कवर होती है। ओके, अगर आपकी ये दोनों चीजें क्लियर हैं तो आप स्ट्रेटेजिक प्लानिंग प्रॉपर वे में कर पाएंगे, वरना दिक्कत होगी। Okay, the corporate mission is an expression of the growth ambition of the firm. Firm की क्या ग्रोथ एम्बिशन है ये मिशन स्टेटमेंट बताता है, क्योंकि उसने आपकी आज तक की सारी सिचुएशन बता दी कि आप अभी तक ईवी पे पहुंच गए हैं, ऐसा ऐसा, और आप एग्जिस्टिंगली किस चीज पे काम कर रहे हैं, आर एन डी डिपार्टमेंट में आप किस चीज पे काम कर रहे हैं। तो आर एन डी डिपार्टमेंट में जाकर देखा कि आर एन डी डिपार्टमेंट में देखा कि भाई ये तो, आ, सोलर सिस्टम के ऊपर काम कर रहे हैं, it means आप सोलर से चलने वाली भी गाड़ियां लाने वाली हैं, शायद ऐसा कुछ आप प्लान कर रहे हैं। It is in fact the firm's future visualise, ये फर्म का फ्यूचर दिखा देता है। It provides a dramatic picture of what the company wants to become. Company क्या बनना वाली है ये बता देगा। It is the corporation's dream crystallize. It is a colourful sketch of how the firm wants its future to look irrespective of the current position. तो आपकी करंट पोजीशन जो भी है, मिशन स्टेटमेंट ये बता देता है कि आप फ्यूचर में कहां पहुंचने वाले हैं। कैसे बताता है वो बताता हूं। आप एक बात बताइए, आप आज की डेट में स्टेबल नहीं है करियर वाइज, आप तो अभी सीए स्टूडेंट है, लेकिन आपकी रोजाना की पढ़ाई, आपकी रोजाना की मेहनत और आपने कितने सब्जेक्ट्स कंप्लीट कर लिए हैं, आप एक ग्रुप की पूरी पढ़ाई कर चुके हैं, सेकंड ग्रुप का आपका लास्ट पेपर तैयारी में चल रहा है या सेकंड लास्ट चल रहा है, तो आप ये पोजीशन बता देते हैं कि आने वाले अटेम्प्ट में आप क्या करने वाले हैं। तो आपका एग्जिस्टेंस फ्यूचर को बता देता है। आप आज की करंट पोजीशन क्या है, डजेंट मैटर। अभी आप जैसे आप CA इंटर होगा, CA इंटर के बाद में आपकी आर्टिकलशिप चालू होगी, आर्टिकलशिप में मिलेंगे आपको पांच हजार दस हजार रुपए स्टाइपेंड। आपकी करंट सिचुएशन क्या होगी फाइनल में? फाइनल में अगर आपको तो आपकी करंट सिचुएशन क्या है कि आप पांच और दस हजार के आदमी, लेकिन अगर आप रेगुलर मेहनत कर रहे हो और आपने फाइनल निकाल लिया, निकलते के साथ आप एक लाख रुपए के आदमी हैं, तो आपकी आज की पोजीशन है मैटर नहीं करता, पर आपकी जो आज की मेहनत है वो बता देती है, आपकी आर एन डी डिपार्टमेंट, आपकी कंपनी का काम करने का तरीका बता देता है कि आप फ्यूचर में कहां जाएंगे। In other words, mission is a grand design of the firm future. तो ये फर्म के फ्यूचर का डिजाइन है, एग्जिस्टिंग पोजीशन बताएगा और फ्यूचर में कहां पहुंचने वाले हो वो क्लैरिटी देगा। Mission amplifies what bring the firm to this business, why it is there, what existence it seeks and what purpose it seeks to achieve. तो हमें क्या चीज बिजनेस में लेकर आई, हम यहां पर क्यों हैं, हम किस एग्जिस्टेंस को ढूंढ रहे हैं और हमारा पर्पज क्या है फ्यूचर में जिसे हम अचीव करना चाहते हैं।
In other word, the mission serves as a justification for the firm very presence and existence. तो मिशन हमें बताता है जस्टिफिकेशन कि हमारी जो एग्जिस्टेंस है, प्रेजेंस है, वो कैसे है, क्यों है और फ्यूचर में हम कहां पहुंचेंगे। It legitimise the firm presence. Legitimise का मतलब होता है किसी चीज को ठोक बजा के प्रूव करना, तो it proves the firm presence. Okay, तो मिशन का अगर सिंपल सी बात की जाए तो हमारे पास मिशन, हम किस बिजनेस में हैं और हम क्या करते हैं, इस बारे में हमें बताना है। तो जैसे मैं अब मार्केटिंग करता हूं, देखो किस तरीके से हम NAMIT ARORA क्लासेज हैं, हम बच्चों को सीए इंटरमीडिएट का cost FM and SM पढ़ाते हैं। हमारा पढ़ाया हुआ बच्चा हमेशा पास होता है, हमारे यहाँ से हमेशा एग्जेम्पशन आती है, हमारे पढ़ाने की क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा हाई है। वो हम बच्चे को इस तरह से पढ़ाते हैं कि वो बात बच्चे के दिमाग में बैठ जाती है और वो उसे कभी भूलता नहीं है। हम बच्चे के साथ लास्ट तक लगे रहते हैं, यूट्यूब पर रिवीजन करवाते हैं और बच्चे को रिवीजन करवा करवा के, पढ़ा पढ़ा के, बातें बार बार बता बता कर, पास करवा कर ही छोड़ते हैं। इसके अलावा हम बच्चे को हमेशा सपोर्ट करते हैं, हम बच्चे के सीए बनने के बाद तक उससे कनेक्टेड रहते हैं। तो सीए के साथ भी और सीए के बाद भी NAMIT ARORA क्लासेज। ये है एक मिशन स्टेटमेंट। मैंने क्या बताया कि हम क्या कर रहे हैं। NAMIT ARORA क्लासेज बच्चों को पढ़ाता है, ये सब्जेक्ट पढ़ाता है, ऐसे पास करवाता है, ये हमारी क्वालिटी है, ये मिशन स्टेटमेंट है। और ये फ्यूचर भी बताता है कि अब आप आगे क्या करने वाले हो। जैसे मिशन स्टेटमेंट के अंदर मान लीजिए मैं आज की डेट में आप मेरे स्टूडियो में आए और आप देखते हो A F M, C A final का जो एफ एम है उसकी बुक्स और नोट्स रखे हैं, तो इससे क्या समझ में आता है मैं आज क्या कर रहा हूं, इसका मतलब सर अब बहुत जल्दी फाइनल का ए एफ एम भी स्टार्ट करने वाले हैं। तो आप जो कर रहे हो तो ना आज, उससे फ्यूचर भी आपका पता चल जाता है। Why should an organisation have a mission? अच्छा, जैसे एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे तो मैंने क्या किया हुआ है, जैसे मिशन से रिलेटेड सारी चीजें हैं वो आपको यहां पर मिल रही हैं। तो मिशन के बारे में पूछता है तो सिर्फ सिंपल सी डेफिनेशन दी, हो गया काम। Why should an organisation have a mission, ये एक अलग क्वेश्चन आएगा। तो जैसे क्वेश्चन आएगा अकॉर्डिंगली उसका आंसर दे देंगे कि भाई ऑर्गेनाइजेशन को मिशन की क्यों जरूरत है, तो ये रीजन हमें बताने हैं। ओके, तो मिशन इसलिए होना चाहिए जिससे कि जो भी बिजनेस का पर्पज है उसमें क्लैरिटी रहे। Ensure unanimity of the purpose. तो अनएनिमिटी यानी क्लैरिटी होनी चाहिए कि आपका पर्पज क्या है। हमारे पास जो भी रिसोर्सेज हैं उनको एलोकेशन करने का बेस देता है मिशन। तो हम जो बिजनेस कर रहे हैं उसी से तो पता चलेगा रिसोर्सेज कैसे एलोकेट होंगी। और मोटिवेट करता है उनको यूज करने का। तो ऑर्गेनाइजेशन की जो रिसोर्सेज हैं उनको यूज करने का मोटिवेशन किस तरीके से, जैसे हम ईवी के बिजनेस में हैं, हम, या मैं अपना NAMIT ARORA क्लासेज की बात करता हूं। NAMIT ARORA क्लासेज आपको बेहतरीन रिवीजन करवाता है। तो अब मेरे को रिवीजन करवाने के लिए जितने भी रिसोर्सेज हैं बढ़िया रिवीजन करवाने के लिए वो मोटिवेट करेंगे कि उन सारी रिसोर्सेज को मैं आपको दूं और बेटर रिवीजन करवाऊं। तो एक ईवी की हाई क्वालिटी कार बनानी है तो मेरे को हाई क्वालिटी कार बनाने के लिए जितने भी फर्म के ऑर्गेनाइजेशन के रिसोर्सेज हैं उनको पूरी तरीके से यूटिलाइज करने का मोटिवेशन मिल रहा है कि हाँ इनको इस्तेमाल करो, बढ़िया कार बनाओ, बढ़िया प्रोडक्ट दो, बढ़िया मोबाइल दो। तो ये यहाँ पर मोटिवेशन का काम करता है रिसोर्सेज के लिए।
एस्टेब्लिश अ जनरल टोन, ये एक पूरे ऑर्गेनाइजेशन में एक जनरल टोन सेट करता है कि हम क्या करते हैं, हम किस बिजनेस में हैं। ये फोकल पॉइंट यानी जिस पॉइंट को देखकर लोग हमें इवेल्युएट करते हैं, हम किस बिजनेस में हैं, कैसा कर रहे हैं, हमारी परफॉर्मेंस कैसी है, उसका फोकल पॉइंट बनता है। To serve as a focal point for those who can identify with the business organisation purpose and direction. तो पर्पज और डायरेक्शन को जो भी पहचानते हैं, देखते हैं, उनके लिए फोकल पॉइंट बनता है कि अच्छा ये इस बिजनेस में ये काम कर रहे हैं, ये यहां तक पहुंच गए हैं। To facilitate the translation of objective and goals into work structure. अभी हमारे पास ना गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव आएगा एक टॉपिक कि हमारा अब बिजनेस का गोल एंड ऑब्जेक्टिव क्या है, तो हमारा मिशन स्टेटमेंट उसे फ्रेमवर्क देता है, लेकिन ये बात उसके बाद ज्यादा क्लियर हो जाएगी। टू स्पेसिफाई ऑर्गेनाइजेशन पर्पज, जो भी ऑर्गेनाइजेशन का पर्पज है वो बताइए, and translation of these purpose into goals. तो जो भी हमारे बिजनेस का पर्पज है उसे गोल्स में कन्वर्ट करना। जैसे हमारे पर्पज है हाई क्वालिटी प्रोडक्ट देना, तो इस साल का हमारा गोल है कि हम एप्पल के मोबाइल की जो भी हमारी चिप है उसको और भी इंप्रूव करेंगे, तो गोल सेट हो गया, तो मिशन गोल को डायरेक्शन देता है। अब हमारे पास अगर हम बात करते हैं शॉर्ट में कि भाई मिशन स्टेटमेंट या मिशन क्यों जरूरी है, तो जिससे हमारा जो भी बिजनेस पर्पज है वो क्लियर रहे, हम अपने ऑर्गेनाइजेशन के रिसोर्सेज को एलोकेट कर पाए, उसका स्टैंडर्ड देता है, उनको यूज करने का मोटिवेशन देता है, हमारे पूरे बिजनेस की एक जनरल टोन एस्टेब्लिश करता है जो हमारे बिजनेस को इवेल्युएट कर सकते हैं, हमारे पर्पज को, प्लानिंग को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, उनको एक फोकल पॉइंट देता है, अच्छा ये ये काम करते हैं, ये ये इस तरह से काम करते हैं। ये हमारे गोल्स और ऑब्जेक्टिव को वर्क स्ट्रक्चर में कन्वर्ट करता है और ऑर्गेनाइजेशन के पर्पज को गोल में कन्वर्ट करता है। A company mission statement is typically focused on its present business scope. तो हमारा जो मिशन स्टेटमेंट है वो प्रेजेंट बिजनेस पर फोकस है। Who we are and what we do, हम क्या हैं और क्या करते हैं। इसके बाद H D F C, L I C और एप्पल आ गया। अच्छा, अब बच्चे के सामने एक क्वेश्चन आता है कि सर जैसे आपने पहले मिशन बता भी दिया कि हाँ हमारी एग्जिस्टिंग पूरी सिनेरियो और आपने उसको पूरा अच्छे से रीड करवा के समझा भी दिया लाइंस वगैरह को, अब हम घर पे पढ़ेंगे तो हमें पूरी तरह से क्लियर भी हो जाएगा, पर सर हमें एग्जाम में किस तरीके से लिखना है वो भी मैं आपको बताऊंगा कि एग्जाम में किस तरह से क्वेश्चन आएंगे और हम किस तरह से लिख कर आएंगे। क्या सर जितना हम पढ़ रहे हैं वो सारा का सारा लिखना पड़ेगा? बेटा आज तक ऐसा कभी हुआ है? <laughs> आज तक ऐसा कभी हुआ है कि आपने जितना पढ़ा हो उतना लिख पाए? जितना पढ़ोगे उसका कम ही लिख पाओगे। हमने स्टडी मैट में से कुछ भी कटिंग नहीं करी है। स्टडी मैट में हर बात को चार चार बार घुमा के, जैसे यहां भी लिखा है what business we are and what we do, फिर लास्ट में बात को कंप्लीट करते हुए कह दिया who we are what we do. तो हम यहां पे रीड करते हुए तो पढ़ रहे हैं आराम से, उसके बाद में दोबारा से रीड करेंगे, दोबारा से रीड करेंगे, तो इसके अंदर का आपको जो भी पॉइंट लिखे हुए हैं अगर आप उसका फोर्टी फिफ्टी परसेंट भी लिख के आओगे तो आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। क्वेश्चन आएगा दो नंबर का, तीन नंबर का, पांच नंबर का और एमसीक्यू, तो जैसा क्वेश्चन होगा अकॉर्डिंगली उसका जवाब होगा। अभी इसके अंदर मैं आपको ये बात आगे समझाता हूं।
Following points are useful while writing a mission of a company. तो क्वेश्चन कैसा आ जाएगा कि भाई वो पॉइंट एक्सप्लेन करो जो मिशन लिखते हुए यूजफुल होते हैं। तो इसके अंदर तीन पॉइंट है सिर्फ। जो मिशन स्टेटमेंट होता है या जो आप अपनी कंपनी का मिशन बताते हैं कि आप क्या कर रहे हैं, आपकी क्वालिटी क्या है, आप क्या प्रोवाइड करते हैं, तो सबसे पहली चीज ओन स्पेशल आइडेंटिटी। आपको स्पेशल आइडेंटिटी बतानी है कि आप में खासियत क्या है। तो जैसे कि टेस्ला कहता है हम ईवी की बेस्ट लग्जरी कार है, NAMIT ARORA क्लासेस कहता है हम COST FM SM के बेस्ट टीचर हैं, तो वो आपकी स्पेशल आइडेंटिटी आपको इसमें बतानी होगी कि हाँ ये हमारी स्पेशल आइडेंटिटी है। मिशन के अंदर क्लियर होना चाहिए आप क्या करते हो के साथ में आपकी स्पेशलिटी, आप किस नीड को कंप्लीट करते हैं कस्टमर की और कौन सा कस्टमर ग्रुप आपका टारगेट है और क्या टेक्नोलॉजी और कॉम्पिटेंस आपके पास है। तो नीड को क्या कंप्लीट करते हैं, अगर मैं कार की बात करूं तो कार एक किसी भी पर्सन के कम्यूट करने के प्रॉब्लम को सॉल्व करती है, ठीक है जी। कौन सा कस्टमर ग्रुप आपका टारगेट है, टेस्ला की बात करें तो हम प्रीमियम कस्टमर को लेके चलते हैं, ठीक है जी। टेक्नोलॉजी हम ईवी यूज करते हैं, कॉम्पिटेंसीज हम इसमें बेस्ट हैं, हमसे ज्यादा कॉम्पिटेंट इसमें, कॉम्पिटेंसी यानी आपके स्किल्स, आप किस लेवल पर काम कर रहे हैं, एक्सपर्टीज आपका, तो हम इसमें सबसे ऊपर चल रहे हैं टेस्ला की बात करें तो। Okay, good mission statement must be unique to आपके ऑर्गेनाइजेशन, तो ये आपके ऑर्गेनाइजेशन के लिए यूनिक होना चाहिए। तो एक मिशन स्टेटमेंट दूसरे मिशन दूसरे ऑर्गेनाइजेशन पे काम नहीं कर सकता, ऑब्वियस सी बात है। हमारे ऑर्गेनाइजेशन में हम क्या कर रहे हैं, हमारी क्या स्पेशलिटी है, हमारी क्या यूनिकनेस है, वो डिफरेंट होगी बाकी से। तो हमारे पास क्या-क्या यूजफुल पॉइंट रहेंगे मिशन स्टेटमेंट लिखते हुए, हमारी अपनी खुद की स्पेशल आइडेंटिटी हमेशा ध्यान रखनी है, हम कस्टमर्स की किस नीड को फुलफिल करते हैं, कौन सा कस्टमर ग्रुप को हम सर्व करते हैं, कौन सी टेक्नोलॉजी है और हमारा कॉम्पिटेंस क्या है। साथ में हमारा मिशन स्टेटमेंट हमेशा यूनिक यानी डिफरेंट होना चाहिए बाकियों से। Okay, what is our mission and what business we are, ये मिशन का वो है आपके पास। तो हमारे पास Peter Drucker and Theodore Levitt, इन्होंने 11 क्वेश्चन लिख के दिए। तो कई बार पूछा जा सकता है कि राइट एनी 6 और 7 question of Peter Drucker and Theodore on Levitt on mission. तो इन्होंने बेसिक 11 क्वेश्चन लिख के दिए हैं कि ये 11 क्वेश्चन का जवाब आपको मिशन स्टेटमेंट में देना चाहिए। तो मिशन की डेफिनेशन हो चुकी है, उसके यूजफुल पॉइंट सब कुछ हो चुका है। अब ये पीटर ड्रकर से रिलेटेड सीधा आएगा। ये तभी लिखना है जब एग्जामिनर आपको सीधे बोले कि Peter Drucker and Theodore Levitt के वो बेसिक क्वेश्चंस बताओ। 11 के 11 नहीं पूछेगा कभी भी, नेवर। हमेशा पूछेगा कि 7 या 8 या 6 या 5 ऐसे। तो इसमें बड़ा सिंपल से क्वेश्चन इन्होंने कहे। सबसे पहले हमारा मिशन क्या है, हमारा अल्टीमेट पर्पज क्या है, हम क्या बनना चाहते हैं, किस तरीके की ग्रोथ को हम सर्च कर रहे हैं, हम किस बिजनेस में हैं, क्या हम अपने बिजनेस को अंडरस्टैंड करते हैं करेक्टली, हमारी इंटेंट किसको सर्व करने की है, यानी हमारा कस्टमर कौन है, हम ह्यूमन नीड की किस चीज को फुलफिल करते हैं, इस बिजनेस में हम क्यों आए हैं, हमारे बिजनेस की नेचर फ्यूचर में क्या होगी और फ्यूचर में हमारा बिजनेस क्या होगा। तो हमारे पास ग्यारह क्वेश्चन, हमारा मिशन क्या है, हमारे बिजनेस का पर्पज क्या है, हम क्या बनना चाहते हैं, किस तरीके की ग्रोथ चाहते हैं, हम किस बिजनेस में हैं, क्या हम अपने बिजनेस को समझते हैं, हम किसको सर्व कर रहे हैं, हम कौन सी ह्यूमन नीड को सर्व कर रहे हैं, हम इस बिजनेस में कैसे आए, फ्यूचर में हमारे बिजनेस की नेचर क्या होगी और फ्यूचर में हमारा बिजनेस क्या होगा। फिर से एक बार बताइए, हमारा मिशन क्या है, हमारा अल्टीमेट पर्पज क्या है, हम क्या बनना चाहते हैं, किस टाइप की ग्रोथ चाहते हैं, हम क्या बिजनेस कर रहे हैं, क्या हम अपने बिजनेस को अच्छे से समझते हैं, हम किसको सर्व कर रहे हैं, हम उसकी किस नीड को फुलफिल कर रहे हैं, हम फ्यूचर में हमारे बिजनेस की नेचर क्या होगी और हम फ्यूचर में अपने बिजनेस कौन सा बिजनेस कर रहे होंगे। ये ग्यारह क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, या मतलब ग्यारह में से कहा जाएगा चार या पांच, कोई भी बता दो। ओके, पीटर ड्रकर ने कहा कि जो मिशन स्टेटमेंट होना चाहिए ना, मिशन स्टेटमेंट थोड़ा सा मार्केटिंग वाला होना चाहिए। तो आजकल तो आपने देखा ये सारा जमाना ही मार्केटिंग का है। जैसे एलआईसी कहता है आ, जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी, तो इस तरीके से कुछ मार्केटिंग। NAMIT ARORA CLASSES कहता है कि हम प्रोडक्ट को, हम सब्जेक्ट को इजी बना देते हैं बच्चे के लिए, तो थोड़ा मार्केटिंग दिखनी चाहिए कि बच्चे को लगे अच्छा ये वाली नमित सर ना क्लासेज को इजी बना देते हैं, हमारे यहाँ से बच्चा हमेशा पास होता है, हम बच्चे को पास करवा देते हैं, हम बच्चे की सक्सेस स्टोरी लिखते हैं, हम बच्चों में खुशियां बांटते हैं, ये सब क्या है, मार्केटिंग वाली बातें हैं। तो इन्होंने कहा कि जो आपका मिशन स्टेटमेंट है, आपका मिशन जब शॉर्ट में बताया जाए मार्केट में, एक टैगलाइन में बताया जाए, तो उसमें मार्केटिंग झलकनी चाहिए। तो ये बोले कि देखो हम आपको बताते हैं प्रोडक्ट ओरिएंटेड आंसर कैसे होते हैं और मार्केटिंग वाले आंसर कैसे होते हैं। जी अब जरा देखिए, इंडियन ऑयल, मुझे बताइए इंडियन ऑयल क्या करती है। इंडियन ऑयल भाई गैसोलीन यानी पेट्रोल, डीजल, सीएनजी, एलपीजी, इन्हीं सबका काम करती है। तो इंडियन ऑयल कह रही है we produce oil and gasoline product, ये इनका प्रोडक्ट ओरिएंटेड आंसर है। तो ये कहते हैं ऐसे मत लिखो, ऐसे मत लिखो, दुनिया को मार्केटिंग करके बताओ। अब जरा देखिए लाइन पढ़िए, we produce oil and gasoline product, और मार्केटिंग में कैसे जवाब दिया जाएगा, we provide various type of safe and cost effective energy. बात कहने का तरीका बदल गया, बात तो दोनों ठीक है। ऐसे ही Indian railway, we run a rail road, हम ट्रेन चलाते हैं। अब जरा देखिए, we offer a transportation and material handling system, ये मार्केटिंग वाला तरीका हो गया। Lakme, in the factory we make cosmetics, cosmetic product बनाता है Lakme. In the retail outlet we sell hope, तो बात बदल गई। तो आपको मार्केटिंग के तरीके से इस बात को कहना चाहिए, ठीक है।
अब भाई विजन क्लियर, मिशन क्लियर। अब हमारे पास अगला आता है गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स। ये बहुत आसान है, बहुत सिंपल है। वैसे जो गोल्स और ऑब्जेक्टिव्स की डेफिनेशन है वो अलग-अलग है। गोल क्या होते हैं, आगे हमें क्या करना है वो बताते हैं, पर वो प्रिसाइज वे में नहीं बताते। और ऑब्जेक्टिव्स प्रिसाइज वे में बताते हैं कि भाई ये करना है। जैसे कि मान लो गोल आपसे कहता है, गोल है जी हमें CA इंटर करना है, ओके, इसी अटेम्प्ट में CA इंटर करना है, ये ऑब्जेक्टिव है। तो ऑब्जेक्टिव प्रिसाइज वे में बताता है, गोल प्रिसाइज वे में नहीं बताता, सिर्फ बात बता के छोड़ देता है। तो एसएम कहता है कि ये दोनों सिनोनिम हैं और हम इनको एक ही साथ मानेंगे। तो यानी गोल एंड ऑब्जेक्टिव को एसएम के अंदर एक ही माना गया है। तो गोल एंड ऑब्जेक्टिव एक ही वर्ड है। अब ऑब्जेक्टिव किस तरीके से रहेगा, देखो विजन ने तो एक थॉट बता दिया, भाई इस तरह से हमने काम, ये हम काम करेंगे, ओके, ये हमारी कंपनी का ये विजन है। मिशन बताता है कि आप करंट में कहां पहुंच चुके हो, क्या कर चुके हो। ऑब्जेक्टिव्स आपके बताते हैं कि नियर बाई फ्यूचर में अब आपके एक्शंस क्या होंगे। जो स्ट्रेटजी है ना बेसिकली वो ऑब्जेक्टिव्स के चारों तरफ घूमती रहेगी। तो हमारी जो स्ट्रेटजी है, जो बिजनेस के एक्शन है, जो रिसोर्सेज हैं, पूरा डायरेक्शन है, वो सारा का सारा घूमेगा उन ऑब्जेक्टिव्स को फुलफिल करने में। अगर वो ऑब्जेक्टिव्स आप फुलफिल कर पाते हैं तो इसका मतलब आपकी परफॉर्मेंस बढ़िया चल रही है। वो आप अचीव नहीं कर पाते टाइमली तो आपको अपनी स्ट्रेटजीज को मोल्ड करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा। ऑब्जेक्टिव्स किस तरीके से हो सकते हैं, जैसे मान लीजिए एक ऑब्जेक्टिव है कि इस ईयर में, करंट ईयर के एंड तक हमें दो हजार कार बनानी है और बेचनी है। तो टू थाउजेंड कार्स बनाना और बेचना हमारा ऑब्जेक्टिव हो गया। अब हम इसके ऊपर चल ले जाएंगे, चलते रहेंगे, पूरे साल काम करते रहेंगे। हमें बीच बीच में रिव्यू भी करना पड़ेगा, जैसे क्वार्टरली रिव्यू के क्या हम ऑब्जेक्टिव पे पहुंचे। मान लो पहले क्वार्टर में आप सिर्फ सौ गाड़ियां बना पाए, तो भाई स्पीडी वे में काम करो, ऐसे काम नहीं चलेगा, मार्केटिंग करो, गाड़ियां बेचो। ओके, ऑब्जेक्टिव हो सकता है शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म। शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म किस तरीके से कि भाई एक ऑब्जेक्टिव तो है दो हज़ार गाड़ियां बनाना, और एक ऑब्जेक्टिव हो सकता है कि अगले पांच साल में, फाइव इयर्स ऑब्जेक्टिव है हमारा कि हमारा मार्केट शेयर फोर्टी परसेंट हो जाना चाहिए। अभी मान लो थर्टी परसेंट चल रहा है, या हमारी ये मार्केट शेयर हो गया, या हमारी जो आर ओ ई है, रिटर्न ऑन इक्विटी है, वो फिफ्टीन परसेंट होनी चाहिए। तो ये हमारे लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव हो जाएंगे कि लॉन्ग टर्म पे हमें चलना है। ओके, अब जरा देखिए ऑब्जेक्टिव्स किस तरीके से रहेगा, बड़ा सिंपल सा। आगे हमारे सामने जो भी टारगेट हैं वो हमारे गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव हैं, उनके ऊपर हम एक्शन लेते हैं, अपनी स्ट्रेटजी बनाते हैं, उनको हम रिव्यू करते हैं। हमारी पूरी कंपनी के जितनी भी रिसोर्सेज हैं वो इसी डायरेक्शन में चलेंगी कि ये ऑब्जेक्टिव टाइमली अचीव हो। तो ऑब्जेक्टिव्स टाइम फ्रेम के अंदर बंधे होते हैं कि इतने टाइम में काम होना है। वो क्वांटिटी में दिए होते हैं कि दो हज़ार गाड़ियां बेचनी है, चालीस परसेंट मार्केट शेयर होना चाहिए, फिफ्टीन परसेंट आर ओ ई होना चाहिए। ये लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म दोनों हो सकते हैं। ऑब्जेक्टिव्स अगर हम बात करते हैं शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म की, तो ये पैरेलल एक दूसरे के साथ भी चल सकते हैं, otherwise short term objective long term पे पहुँचने की कोशिश करेगा। जैसे कि मान लीजिए लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव है हमारा फाइव इयर्स का कि हमारी आर ओ ई फिफ्टीन परसेंट होनी चाहिए, ठीक है, पांच साल का है। अब मान लो फर्स्ट ईयर में आपकी आर ओ ई फिफ्टीन परसेंट आ गई, तो आप लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म दोनों एक साथ चल रहे हैं, सिमल्टेनियसली चल रहे हैं। Second year, third year, fourth year, fifth year तक फिफ्टीन परसेंट आर ओ ई हमने मेंटेन कर ली। तो ये शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव एक दूसरे से बिल्कुल कनेक्टेड हो गए, पैरेलल चल रहे हैं, दोनों काम सेट चल रहे हैं। हमारे को आर ओ ई फिफ्टीन परसेंट पे सेट रखनी है, ये हमारा अगले पांच साल का टारगेट है और पहले साल में हमने उसको अचीव भी कर लिया, आगे तक वो अचीवेबल रहना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि भाई हमारा जो शॉर्ट टर्म ऑब्जेक्टिव है वो लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव के इक्वल नहीं होता, तो वो उसके, उसके रास्ते पे चल रहा होता है। जैसे कि हमारा है ऑब्जेक्टिव कि अगले फाइव इयर्स में हमारा मार्केट शेयर फोर्टी परसेंट हो जाना चाहिए। अब मान लीजिए फर्स्ट ईयर में आपका मार्केट शेयर फिफ्टीन परसेंट पे पहुंचा, सेकेंड ईयर में ट्वेंटी परसेंट मार्केट शेयर ले लिया आपने, third year, fourth year, fifth year, तो अब हमारे को इसे ट्वेंटी फाइव, थर्टी फाइव, लो जी फोर्टी परसेंट हो गया। तो अब ये हम पैरेलल नहीं चल रहे, बल्कि हम उसकी तरफ आगे बढ़ रहे हैं जिससे हमारा लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव फुलफिल हो जाए। तो गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव की डेफिनेशन बहुत सिंपल है कि हमारे अपकमिंग टारगेट्स क्या हैं और हम किस तरह से परफॉर्म करेंगे, क्या बनाएंगे। ये मेजरेबल होते हैं कि भाई हाँ forty percent market share, fifteen percent R O E, दो हज़ार गाड़ियां बनानी है, ये मेजरेबल होता है, ये क्वांटिटी में डिफाइन होता है, इसके साथ में टाइम फ्रेम होता है कि इतने टाइम फ्रेम में अचीव करना है और बीच-बीच में इसको पूरी तरह से रिव्यू करना है। हमारी सारी स्ट्रेटजी इन ऑब्जेक्टिव्स को पाने के लिए ही बनाई जाती हैं, फर्म की सारी रिसोर्सेज इसी पर लगी रहती हैं। हम बीच-बीच में इसको रिव्यू करते हैं, रिव्यू करके हम ये देखते हैं कि क्या हम अपने अचीवमेंट्स को पा पा रहे हैं या नहीं, ऑब्जेक्टिव्स को फुलफिल कर पा रहे हैं या नहीं। बहुत ही सिंपल। ओके जी, अब जरा देखिए हमारे पास गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव, आज का लास्ट पॉइंट है ये। Business organisation translate their vision and mission into goals and objective. तो हम अपने गोल्स और ऑब्जेक्टिव सेट कर देंगे। As such the term objectives are synonymous with goals, however some author make an attempt to distinguish the two. कुछ ऑथर इनको अलग-अलग भी मानते हैं। Goals are open ended attribute that denote the future state और आउटकम। कि भाई हमारे को दो हज़ार गाड़ियां, दो हज़ार गाड़ियां नहीं, हमें CA INTER करना है या हमें बहुत सारी गाड़ियां बेचनी है, ये फ्यूचर ओरिएंटेड गोल हुआ, ये क्लैरिटी नहीं देता उतनी। Objectives are close ended attribute which are precise and expressed in specific term. हमें दो हज़ार गाड़ियां बेचनी हैं, हमारा आर ओ ई फिफ्टीन परसेंट होना चाहिए, तो ऑब्जेक्टिव्स ज्यादा प्रिसाइज है। However, this distinction is not made by several theories on the subject. Accordingly, we will also use the term interchangeably, यानी SM के अंदर हम गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव को अलग-अलग नहीं मानेंगे। ठीक है, Objectives are organisation performance target, कि आपको अब आने वाले टाइम में परफॉर्म क्या करना है। The result and outcome it wants to achieve, they function as yardstick, yardstick यानी स्टैंडर्ड या बेस, स्टैंडर्ड या फिर base. They function as standard और base for tracking the organisation performance and progress. तो जैसे हम अचीव करना चाहते हैं कि 2000 कार्स एक साल में बिके, तो एक क्वार्टर में आपने कितनी बेची, इससे आपकी परफॉर्मेंस और प्रोग्रेस का आइडिया लग जाएगा। The pursuit of objective is unending process. एक ऑब्जेक्टिव फुलफिल हुआ, अब दूसरा ऑब्जेक्टिव, अब अगला टारगेट, फिर अगला टारगेट, हमेशा चलती रहेगी process. Such that organisation sustain themselves, they provide meaning and sense of direction to organisation endeavour. तो हमारे पास जो भी आपका डायरेक्शन है वो ऑब्जेक्टिव की तरफ जाएगा, तो बिजनेस सेंस जो देता है, जो मीनिंग देता है डायरेक्शन को, वो आपके ऑब्जेक्टिव्स देते हैं। ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर, ऑर्गेनाइजेशन का पूरा structure, and activities are designed and resources are allocated around the objectives to facilitate their achievement. तो हमारे जितने भी ऑर्गेनाइजेशन के जो भी रिसोर्सेज हैं, जितनी भी स्ट्रेटजी हैं, जो भी स्ट्रक्चर है, वो सब ऑब्जेक्टिव को फुलफिल करने के लिए झोंक देते हैं हम लोग। They also act as benchmark for guiding organisational activity and for evaluating how the organisation is performing. तो जैसे हमारा ऑब्जेक्टिव है कि हमें 15% आरओई पहुंचना है, तो एक बेंचमार्क बन गया कि हमें ये अचीव करना है, ये हमारा एक टारगेट बन गया। बेंचमार्क का मतलब होता है जो चीज कभी भी किसी के साथ कंपैरिजन करने में काम आ सकती है। तो एक बेंचमार्क बन गया 15%, तो अब अगला ऑब्जेक्टिव इससे बेटर होना चाहिए कि अब हम 20% आरओई कैसे निकालें। अगर कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें, objective should define the organisation relationship with the environment. जैसे कि अभी हमारा मार्केट शेयर 20% है और हमारा ऑब्जेक्टिव है कि हम 30% मार्केट शेयर पाना चाहते हैं। इसका मतलब मार्केट का 70% शेयर और लोगों के पास है, इन फ्यूचर होगा, और अभी हमारा मार्केट शेयर है 20%। इसका मतलब करंट मार्केट शेयर बाकी लोगों के पास 80% है, अ, 80% माल मार्केट में बाकी दूसरे लोगों का बिक रहा है। तो ऑर्गेनाइजेशन के साथ रिलेशनशिप क्लियर करता है। They should be facilitative towards achievement of mission and purpose. तो जो हमारे बिजनेस का मिशन है, जो भी बिजनेस पर्पज है, उसके अचीवमेंट के लिए ये लग जाते हैं। They should provide the basis for strategic decision making. Decision making इन्हीं के लिए चलती है जो हमारे करंट ऑब्जेक्टिव हैं या फिर लॉन्ग टर्म है। They should provide standard for performance appraisal. तो एक स्टैंडर्ड देते हैं, जैसे आरओई 15% होना चाहिए और 14% रह गया तो हम स्टैंडर्ड से कम रह गए, 16% पे पहुंच गए तो आप स्टैंडर्ड से बेटर काम कर गए हैं। ये कॉन्क्रीट और स्पेसिफिक होने चाहिए बिल्कुल कि भाई हमारे को 2000 कार्स बेचनी है, हमारा मार्केट शेयर 40% होना चाहिए।
ये टाइम फ्रेम से बंधे होने चाहिए, कितने टाइम में आपको ये काम करना है। ये मेजर किए जा सकते हैं और कंट्रोल किए जा सकते हैं। मेजरेबल यानी 2000 कार्स हो गई, 15% आरओआई आ गया, ये मेजरेबल है और ये कंट्रोल किया जा सकता है। It means कि हमारे पास में हम 2000 कार्स बना रहे हैं या नहीं, 15% अचीव कर रहे हैं या नहीं, उस पर कंट्रोलिंग हम कर सकते हैं। ये चैलेंजिंग होने चाहिए। अब मान लो आप एक बात बताओ, आपका अगर करंट आरओई 15% है और आपका ऑब्जेक्टिव भी आरओई 15% है, तो ये चैलेंजिंग नहीं हुआ। चैलेंजिंग तब हुआ जब आप जो कर रहे हैं उससे बेटर टारगेट लेके चलें। तो अगर हम 8 घंटे पढ़ाई कर रहे हैं, अब हमें 10 घंटे पढ़ाई करनी है, ये एक चैलेंजिंग हो गया। तो ऑब्जेक्टिव्स चैलेंजिंग होने चाहिए। Different objectives should be correlate, अलग अलग अगर ऑब्जेक्टिव है वो एक दूसरे से कोरिलेट होने चाहिए। जैसे कि मान लीजिए अभी हम 1000 कार पर एनम बेचते हैं और हमारा आरओई 10% है, कल को हम 1500 कार्स बेचेंगे, मैं मान लेता हूं सब वेरिएबल कॉस्ट है, तो हमारा ऑब्जेक्टिव 15% आरओई होना चाहिए। तो ये कोरिलेट होने चाहिए कि जितने जैसे आप कार्स की वॉल्यूम बढ़ा रहे हो अकॉर्डिंगली आप प्रॉफिट भी बढ़ा रहे हो या नहीं बढ़ा रहे हो, तो कोरिलेट होते हुए दिखने चाहिए। Objective should be set within the constraint of organization resources and external environment. तो हम जो भी ऑब्जेक्टिव सेट करें वो हमारी ऑर्गेनाइजेशन के जो भी रिसोर्सेज हैं उनके अंदर में आना चाहिए। लाइक मान लीजिए आपके जो प्लांट है वो प्लांट सिर्फ 1200 कार्स ही बना सकता है साल में, और आपने टारगेट रख दिया 2000 कार्स का, तो ये टारगेट फेल हो जाएगा। तो आपका जो टारगेट होना चाहिए वो आपकी रिसोर्सेज के अकॉर्डिंग होना चाहिए और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट यानी मार्केट में क्या चल रहा है उसके अकॉर्डिंग। मान लीजिए आपने इस साल 1200 कार बेची है, ओके, और आपने बनाया टारगेट कि हम 2000 कार्स बेचेंगे, और गवर्नमेंट ने आपकी कार है पेट्रोल कार, पेट्रोल कार के ऊपर ड्यूटी बढ़ा दी, तो मुझे बताइए आपकी पेट्रोल कार 1200 बिकी है, आपका ऑब्जेक्टिव है हम 2000 बेचेंगे, लेकिन गवर्नमेंट एक्सटर्नल एनवायरनमेंट उसने क्या किया, आपकी कार के ऊपर ड्यूटी बढ़ा दी, तो आपकी कार के ऊपर ड्यूटी बढ़ा दी तो वो महँगी हो गई कस्टमर के लिए, तो सेल उल्टे गिरेगी ना कि बढ़ेगी। तो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट और हमारी रिसोर्सेज को देखते हुए हमारे ऑब्जेक्टिव सेट होने चाहिए। तो ऑब्जेक्टिव हमारी ऑर्गेनाइजेशन की जो भी बाहर के एनवायरनमेंट है उससे रिलेशनशिप बताएगा, मिशन और पर्पज को अचीवमेंट अचीव करने के लिए बनेगा, हमारी जो स्ट्रेटेजिक डिसीजन है उनका बेस बनेगा, ये एक स्टैंडर्ड सेट करेगा। इसके बाद में कॉन्क्रीट स्पेसिफिक होगा, टाइम फ्रेम के अंदर किया जाएगा, मेजरेबल है, कंट्रोलेबल है, चैलेंजिंग होना चाहिए, कोरिलेट होना चाहिए, और हमारी जो भी ऑर्गेनाइजेशन की रिसोर्सेज और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट है उसके साथ कोप अप करता हुआ होना चाहिए। एक बार जल्दी से बताइए, करेक्टरिस्टिक्स 5 नंबर में आ सकता है।
ऑर्गेनाइजेशन की रिलेशनशिप एनवायरनमेंट के साथ क्या है क्लियर करेगा। मिशन और पर्पज को अचीव करने के लिए फैसिलिटेट करेगा। स्ट्रेट जो भी डिसीजन मेकिंग होगी उसका बेस यही रहेगा। स्टैंडर्ड बनेगा परफॉर्मेंस अप्रेजल का, कॉन्क्रीट और स्पेसिफिक होगा, टाइम फ्रेम के अंदर रहेगा, मेजरेबल कंट्रोलेबल होगा, चैलेंजिंग होगा, कोरिलेटेड होगा अलग अलग ऑब्जेक्टिव्स के साथ, और जो भी हमारे ऑर्गेनाइजेशन की रिसोर्सेज और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट की कांस्टेंट है उनसे कोप अप या सेट होता हुआ दिखना चाहिए। इसके बाद में हमारे पास आता है कि भाई शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव क्या दोनों का होना जरूरी है? बिल्कुल भाई, लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव कई सालों में पाना है तो कई साल आपको एक बात कहा जाए कि पांच साल बाद सीए के पेपर देने हैं तो क्या आप पढ़ाई करेंगे? कभी भी नहीं करेंगे, आप आराम से बैठ जाएंगे पांच साल बाद पेपर देने ना। तो ऑब्जेक्टिव्स लॉन्ग टर्म भी होने चाहिए, लॉन्ग रन में हमें ये काम करना है, और शॉर्ट टर्म में यानी एक क्वार्टर में क्या करना है, बल्कि आज क्या करना है, ये तक भी हमारा सेट होना चाहिए। A need for both short term and long term objective. As a rule, company set of financial and strategic objective ought to include both short term and long term performance target. दोनों टारगेट सेट करेंगे। हैविंग क्वार्टरली और annual objective focus attention on delivering immediate performance improvement. तो हम क्वार्टरली और एनुअली इनको रिव्यू करेंगे, कहीं भी हमारे को गड़बड़ दिखेगी तो वहां पर हमें फोकस करना है, अटेंशन देनी है कि भाई यहाँ गड़बड़ी चल रही है, इसको ठीक करो। साल में दो हज़ार गाड़ियां बेचनी है, एक क्वार्टर में दो सौ बेचनी है, तो कैसे बेच पाओगे? एक क्वार्टर निकल गया, तीन क्वार्टर बचे, तो फोकस करेगा, अटेंशन देगा, इमीडिएट परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट करवाएगा। Target to be achieve within three to five year, prompt consideration of what to do now to put the company in position to perform better down the road. तो अगर आपको तीन से पांच साल में कोई ऑब्जेक्टिव फुलफिल करना है, भाई पांच साल में हम चाहते हैं हमारा मार्केट शेयर फोर्टी परसेंट हो जाए, आज दस परसेंट है, तो भाई पांच साल में वहां तक पहुंचने के लिए आप आज क्या कर रहे हो उसके लिए भी तो आपका ऑब्जेक्टिव सेट होना चाहिए। तो लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव अगर सेट किया है, लॉन्ग टर्म में कहीं पहुंचना है, तो उसके लिए एफर्ट आज से ही लगाने पड़ेंगे, पांच साल तक बैठ नहीं सकते। By spelling out annual performance target, management indicate the speed at which longer range target to be approach. तो आप अगर एक साल में आपने क्या अचीव किया है उससे पता चल जाएगा कि लॉन्ग रेंज में आप क्या अचीव कर पाओगे। Long term objectives in seven areas. हमारे जो लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव होते हैं वो सेवन एरियाज में रहते हैं। दो नंबर में क्वेश्चन आ सकता है। सबसे पहला ऑब्जेक्टिव प्रॉफिटेबिलिटी, दूसरा प्रोडक्टिविटी, तीसरा कॉम्पिटिटिव पोजीशन, कि हम कंपटीशन में कहां पर खड़े हुए हैं, फिर एम्प्लॉय डेवलपमेंट एंड रिलेशनशिप, इसके बाद टेक्नोलॉजिकली लीडरशिप और हमारे पास पब्लिक रेस्पॉन्सिबिलिटी। बहुत आसान है याद करने, profitability, productivity, competition position, employee development, employee relationship, technologically leadership चाहिए, और हम पब्लिक के लिए क्या रेस्पॉन्सिबिलिटी सर्व करते हैं।
Short range objective can be identical to long term objective. तो जैसे हमारा लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव है भाई पांच साल में फिफ्टीन परसेंट आरओआई होनी चाहिए, फर्स्ट ईयर में भी फिफ्टीन परसेंट आरओआई हो गई, तो it means ये शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों मैच कर गए कि आप हर साल पंद्रह परसेंट कमा लेते हो। If organization is already performing at the targeted long term level, for instance if company has an ongoing objective of fifteen percent profit growth every year and is currently achieving this objective, then company's long range and short range objective for increasing profit coincide. तो दोनों एक दूसरे के आइडेंटिकल हो गए। तो हमें पांच साल में ही पंद्रह परसेंट प्रॉफिट कमाना है, ये हमारा टारगेट था, और हर साल भी हम पंद्रह परसेंट प्रॉफिट कमा रहे हैं, तो दोनों आइडेंटिकल हो गए, कोइंसाइड हो गए। लेकिन कई बार क्या होगा कि भाई पांच साल में पंद्रह परसेंट प्रॉफिट कमाना है और अभी हमने फर्स्ट ईयर में दस परसेंट कमाया है, तो धीरे धीरे पहुंच जाएंगे, तो उसके रास्ते पे बढ़ रहे हैं, धीरे धीरे बढ़ाते जाओ, पूरी कोशिश करो कि पांचवें साल तक कितने पहुंच जाए, फिफ्टीन परसेंट पर। The most important situation in which short range objective differ from long range objective occurs when managers are trying to elevate organizational performance and cannot reach the long term target in just one year. First year में, एक साल में हमारा लॉन्ग टर्म टारगेट पूरा नहीं हो पा रहा, ऐसी सिचुएशन में short range objective then serves as step towards achieving long term objective. तो हमारे short term objective long term objective को पाने के लिए धीरे धीरे एक एक कदम आगे बढ़ रहे हैं। ओके जी, अब अगर हम आज की बात करें तो मुझे बताइए विजन बेसिकली, विजन बेसिकली क्या है? विजन इनिशियल थॉट है, किस किस चीज पे फोकस करेगा? प्रोडक्ट, कस्टमर, मार्केट और टेक्नोलॉजी। पूरी कंपनी को ये डायरेक्शन देगा। ये एक इनिशियल थॉट है कि हमें फ्यूचर में कहां पर पहुंचना है। मिशन कहता है हम आज कर क्या रहे हैं, किस बिजनेस में। तो मान लीजिए टेस्ला की बात करें तो हम ईवी बना रहे हैं, सबसे बेहतरीन ईवी बना रहे हैं। एप्पल की बात करें, हम मैकबुक, आईफोन ये सब बना रहे हैं और बहुत बेहतरीन बना रहे हैं। अगर मैं ताज होटल्स की बात करूं तो हम बहुत ही बढ़िया होटल है और बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। तो आज की आपकी सिचुएशन को मिशन क्लैरिटी देता है कि आखिर आप आज क्या कर रहे हैं। इसके बाद में हमारे पास गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव है कि अब हमें आगे क्या करना है। तो ये तीन सिचुएशन हमने पढ़ी, vision, initial thought, mission, current situation and future का हमारा एक ग्राफ जो हम आज कर रहे हैं उससे हमारा फ्यूचर नजर आता है। गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव हैं हमारे अपकमिंग टारगेट्स, ये लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म हो सकते हैं। आपको ये तीन चीजें पढ़कर आनी है, कल हम इसका रिवीजन करेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे। Vision point number five, point number six mission, point number five vision, vision और मिशन का सेम हो गया फाइव और सिक्स है, और फिर उसके बाद में हमारा गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव। तो कल आप लोग ये करके आइएगा, फिर हम मिलते हैं और इसको आगे बढ़ाएंगे। ओके जी, सभी को टाटा बाय बाय।